नमस्कार, जय जोहार। क्या आप भी गवर्नमेंट एग्जाम्स की तैयारी करना चाहते हैं? क्या आप भी मेमोरी टेक्निक्स और ट्रिक्स के जरिए बहुत ही कम समय में स्मार्ट स्टडी करना चाहते हैं? क्या आप चाहते हैं कि CG VYAPAM TOPPER आपको पढ़ाए? तो डाउनलोड करिए Yogendra Sahu Classes ऐप। यहाँ 10 से अधिक गवर्नमेंट एग्जाम्स क्रैक करने वाले और CG VYAPAM टॉप करने वाले योगेंद्र सर CGPSC और CGVYAPAM के अंतर्गत होने वाले सभी एग्जाम्स की तैयारी कराएंगे। तो डाउनलोड करिए Yogendra Sahu Classes app to be the best, learn from the best.
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Yogendra Sahu Online Classes में। मैं हूं आकाश चंद्राकर और आज हम लोग हिंदी की मैराथन क्लासेस करने वाले हैं, जिसमें एक ही वीडियो में आपको जो आपके हॉस्टल वॉर्डन एग्जाम में पूछा जा रहा है उसके सारे क्वेश्चंस प्रोवाइड किए जाएंगे, सारे टॉपिक्स कवर किए जाएंगे और इसमें वो सभी क्वेश्चंस मैं लेकर आ रहा हूं जिसकी आने की संभावना बहुत ही ज़्यादा है। ठीक है, तो ऐसे ही मैराथन क्लासेस से जुड़े रहने के लिए आप हमारे Telegram channel और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर कर रख लो, क्योंकि Telegram channel में आपको सारे पीडीएफ्स प्रोवाइड किए जाते हैं और यूट्यूब चैनल्स में आपको उनके वीडियोस मिलेंगे। ठीक है, साथ में मैं ये कहूँगा कि अगर आप सारी चीज़ों को डिटेल से पढ़ना चाहते हो तो हमारे कोर्स को परचेस कर लीजिए, ताकि हर सब्जेक्ट का आप बारीकी से अध्ययन कर पाओ, क्योंकि अभी भी 67 डेज बचे हुए हैं जो कि कम नहीं होंगे, क्योंकि 70 दिन पहले ही आपको अनाउंसमेंट हो चुका है कि 15 सितंबर को एग्जाम होना है। तो 70 दिन का समय आपके पास था, 3 दिन बीत चुके हैं और मेरा मानना ये है कि इस वीडियो से आपकी सारी हिंदी कवर हो जाएगी। मैं हर बेसिक चीज़ों को आपको बता दूंगा, बट फिर भी आप बाकी और एग्जाम्स के लिए या फिर आने वाले किसी भी ऑड इवन क्वेश्चंस के लिए पहले से प्रिपेयर रहना चाहते हैं तो हमारे कोर्स को परचेस करके पढ़ लीजिए। साथ में टेस्ट सीरीज दिला सकते हैं आप लोग, निन्यानवे रुपये पर टेस्ट सीरीज अवेलेबल है, जिसके माध्यम से आप अपना स्वतः आकलन कर सकते हैं कि आप किसी सब्जेक्ट में कितने अच्छे हैं, कितने उसमें कमी आपकी रह जा रही है। ठीक है, टेस्ट सीरीज जरूर दिलाइएगा। चलिए पहले क्वेश्चन से शुरू करते हैं। ये मैराथन क्लासेस की शुरुआत हम लोग कर रहे हैं, लगातार 2 से 2.5 घंटे तक चल सकती है, तो आपको वीडियोस का लेंथ देके बर्डन नहीं लेना है, इजिली वे में हम लोग समझते हुए सारी चीज़ों को चलेंगे। अब देखो पहला क्वेश्चन क्या पूछा गया कि निम्नलिखित में से किस नदी का नाम स्त्रीलिंग में प्रयुक्त नहीं होता है। तो स्त्रीलिंग आया तो सबसे पहले आपको लिंग मालूम होना चाहिए कि हमारे हिंदी में लिंग कितने प्रकार के हम लोग पढ़ते हैं, 2 3 4 कितने प्रकार के। तो हम 2 प्रकार के पढ़ते हैं, कौन कौन से भाई? एक स्त्रीलिंग होता है और एक पुल्लिंग होता है। हम स्त्रीलिंग पढ़ते हैं और पुल्लिंग पढ़ते हैं।
तीसरा एक चीज आता है उभयलिंग, तो वो हम लिंग के अंतर्गत नहीं पढ़ते। उभयलिंग किन चीजों को बोला जाता है मैं पहले से बता देता हूं कि उभयलिंग जो शब्द स्त्रीलिंग और पुल्लिंग अर्थात पुरुषों के लिए और महिलाओं के लिए जो सामूहिक रूप से यूज किए जाते हैं या क्या बोलना चाहिए उभयनिष्ठ रूप से यूज किए जाते हैं, उनको हम लोग उभयलिंग कहते हैं, समान रूप से उनको यूज करना होता है। अब बात आती है पुल्लिंग, तो वे शब्द जिनसे एक पुरुष जाति का बोध हो वो पुल्लिंग कहलाएंगे, जिनसे स्त्री जाति का बोध हो वो स्त्रीलिंग कहलाएंगे। पहचान कैसे आएगा? पहचान आने के लिए जो आपकी पुल्लिंग वाली चीजें होती हैं वो आखिरी में हमेशा आ आएंगी, आ की मात्रा वाली चीजें आती है। अब हमेशा ये आएगा कि नहीं तो कुछ अपवाद होती है, ठीक है, ये भी समझना, जो अपवाद रहेंगे वो स्त्रीलिंग में चले जाएंगे। इसके अलावा हम लोग देखें तो किसी देश का नाम ले लें, ठीक है, देश के नाम के अलावा हम लोग क्या ले सकते हैं इसमें, पहाड़ों के नाम ले सकते हैं। इसके अलावा बाकी जो चीजें थी उसमें हम लोग लेंगे दिन, महीने हो गए, जो भी समय अवधि आती है जैसे घंटा हो गया, मिनट हो गया, सेकंड हो गया, इन सबको हम लोग पुल्लिंग के अंतर्गत रख सकते हैं। कुछ प्रत्यय वाले शब्द हैं जैसे कि, ठीक है, आव, आवा, ये प्रकार के किसमें आ जाएंगे आपके पुल्लिंग में आ जाएंगे, ठीक है। और भी कुछ प्रत्यय शब्द हैं क्या, मैं देख लेता हूं एक बार। ये दो आपको विशेषकर याद रखने हैं। और क्या हो सकते हैं इनके अलावा अगर हम लोग देखें तो कोई भी प्रकार के आपके क्या होने चाहिए कि देश के नाम तो हम लोग देख लिए, जैसे कि शहरों के नाम भी इसी के अंतर्गत आप ले सकते हो, जिसमें स्त्रीलिंग वाले नेमिंग रहेंगे वो सब स्त्रीलिंग में आ जाएंगे, बाकी अधिकतर आपके पुल्लिंग के अंतर्गत ही आते हैं। आभूषण वाभूषण भी ले सकते हो, कुछ धातुओं के नाम जो रहते हैं वो ले सकते हैं। धातुओं में जो चुनिंदा एक आध दो हैं जैसे कि चांदी हो गया वो स्त्रीलिंग हो जाता है, बाकी सब पुल्लिंग के अंतर्गत आ जाते हैं। तो वो सारी चीजें रहती हैं। स्त्रीलिंग में क्या क्या चीजें आएंगी, तो अगर मैं प्रत्ययों की बात करूं तो आहट, आवट, ये वाले जो हमारे प्रत्यय होते हैं, आहट वाले, आवट वाले, इसमें और लिख लो, त्व लिख लो, ठीक है, जैसे ममत्व, महत्व, इस टाइप वाली जो चीज रहते हैं, आहट, आवट, ये हो गए, ये आप इसमें लिख सकते हो। आई लिख सकते हो, जो आखिरी में चतुराई, गहराई, ये वाले जो शब्द आते हैं आखिरी में जो आई वाले प्रत्यय लगते हैं वो सब स्त्रीलिंग के अंतर्गत आ जाते हैं। जितने भी आपकी नदियों के नाम होते हैं, झीलों के नाम होते हैं, ठीक है, नदी, झील, तिथि जो होती है हमारी, जैसे प्रथमा, द्वितीय, तृतीय, इस प्रकार से हम लोग जो बोलते हैं, जो भी नक्षत्र होते हैं, नक्षत्र आपके स्त्रीलिंग में आते हैं। वहीं पर जो ग्रह वाले चीजें होती हैं वो पुल्लिंग के अंतर्गत आ जाती हैं, जितने भी ग्रह के नाम हैं। क्लियर? नक्षत्र हो गया, तिथि हो गई, नदियां हो गई, झीलें होंगी। जो भी आपके शारीरिक अंग है, शरीर के जो अंग होते हैं वो पुल्लिंग में आ जाते हैं, शरीर के अंग पुल्लिंग में आ जाते हैं। कुछ आपके क्या रहेंगे, अपवाद रहेंगे, जैसे कि मैं क्या ले सकता हूँ, बाह ले सकता हूँ, याद रखना, अंगों में जो क्या है अपवाद है जो स्त्रीलिंग के अंतर्गत आना चाहिए, जैसे कि बाहा हो गया, कमर हो गया, नस हो गई, नाक हो गए, होंठ हो गए, उंगलियां हो गई, गला हो गया, कलाई हो गई, ये जो सारी चीजें होती हैं वो स्त्रीलिंग के अंतर्गत आ जाती है या देखी जाती है, अधिकतर हम लोग उसी के अंतर्गत पढ़ते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीजें थी। अब इनके अलावा कुछ जो पेड़ के नाम होते हैं वो पुल्लिंग में आते हैं अधिकतर पेड़ के नाम, उसमें से इमली जो हो गया, ये जो हो जाता है इमली वाला जो पेड़ है वो स्त्रीलिंग में आ जाता है। तो विशेषकर ये होती है मोटी मोटी चीजें, ठीक है। और इनके बारे में मैंने तो आपको पहले ही बताया कि Playlist बना हुआ है, जो इससे पहले मैं वीडियो लेकर आया था, तो वो Playlist में जाकर आप सभी के टॉपिक वाइज स्टडी कर सकते हैं एमसीक्यू के माध्यम से, तो वहां पर और भी सारी चीजों की आपको जानकारी हो जाएगी। ये बेसिक चीजें होंगी। हमको प्रश्न में पूछा गया था कि नदी का नाम, नदी का नाम बेसिकली किस में आता है, स्त्रीलिंग में। लेकिन मैंने बोला जो मैं बोलते चल रहा हूं वो शत प्रतिशत सही नहीं है, उसमें कुछ क्या रहेंगे, अपवाद रहेंगे। जैसे कि अपवाद क्या रहेगा, नर्मदा, ताप्ती, सिंधु और तांदुला में सिंधु नदी, ये जो होती है स्त्रीलिंग में प्रयुक्त नहीं होती है। क्यों? क्योंकि कुछ नदी के नाम है जो पुल्लिंग के समान है, जैसे कि सिंधु, इसी में लिख लो ब्रह्मपुत्र, इसी में लिख लो सतलज, और हमारे छत्तीसगढ़ के परिदृश्य से देखा जाए तो शिवनाथ। ये जो होते हैं पुल्लिंग में आने वाले नदियों के नाम है। बाकी अधिकतर जो होती हैं वो सारी की सारी स्त्रीलिंग के अंतर्गत प्रोनाउंसिएशन किया जाता है या उनको कैटेगराइज किया जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। तो ये मैंने लिंग के बारे में बताया, उभय लिंग मैंने बोल दिया कि जो दोनों में यूज होगा वो उभय लिंग के अंतर्गत आ जाता है, ऐसा कुछ नहीं है। और तीसरा लिंग वो हम लोग नहीं पढ़ते। किसी स्टूडेंट का था ये कमेंट जब मैं लिंग वाला चैप्टर पढ़ाया था, तो कि सर आपने तो उभय लिंग बताया, तो उभय लिंग कैसे तीसरा लिंग में आपने लीजिए, आपने केवल दो ही लिंग बताए, तो इस वजह से कि उभय लिंग दोनों में कॉमन रूप से यूज किया जाने वाले शब्द को बोला जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं जो है रिपु। रिपु का अर्थ है या पर्यायवाची शब्द क्या है पूछा जा रहा है। ऑप्शन में दिया आजात, अरि और अरिपु तथा इनमें से कोई नहीं, ये चार ऑप्शन थे, ठीक है। रिपु का क्या क्या पूछा, आजाद पूछा, अरि पूछा, अरिपु पूछा और इनमें से कोई नहीं पूछा। तो सबसे पहले आपको रिपु का ना मतलब मालूम होना चाहिए कि रिपु क्या नाम से जाने जाते हैं, ठीक है। रिपु किस नाम, मतलब रिपु को और क्या क्या बोलते हैं हम लोग। तो रिपु का मुख्य रूप से जो पहला होता है ना वो होता है शत्रु। शत्रु को हम लोग रिपु बोलते हैं। तो शत्रु को और क्या जानोगे भाई, दुश्मन नाम से जानोगे। और इसी को बोला जाता है अरि। क्या बोला जाता है, अरि बोला जाता है। तो रिपु का ही पर्यायवाची शब्द क्या हो जाता है हमारा, अरि हो जाता है।
ठीक है, और क्या पर्यायवाची शब्द आप अपने नजरिए से बना सकते हो? जैसे अगर दुश्मन का मैं बोलूं तो मित्र बना सकते हो, तो मित्र का अमित्र बना सकते हो। अमित्र जो शब्द होता है वो भी क्या है, इसी का पर्यायवाची हो जाएगा। बैरी बोल सकते हो, बैरी, तो ये बैरी, दुश्मन, अमित्र, शत्रु, अरि, ये सब क्या है, रिपु के पर्यायवाची है। तो मैंने यहाँ पर एक पर्यायवाची का आपको सेगमेंट बता दिया, जिसके अंतर्गत जो भी पर्यायवाची वाले हम क्वेश्चन पढ़ते जाएंगे तो उसके अन्य अन्य नाम समझते जाएंगे, और अगर किसी ऑप्शन का और भी होना चाहिए पर्यायवाची शब्द तो वो भी मैं बताते चलूंगा। अभी ये दोनों का कोई नहीं है। ठीक है, आप अजात शत्रु समझते होगे। अजात शत्रु का मतलब होता है शत्रुओं का दुश्मन, जो हम लोग बिंदुसार को बोलते थे। क्वेश्चन नंबर तीन, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पुल्लिंग है? अच्छा, पुल्लिंग कौन सा है पूछा गया, तो अभी मैंने पुल्लिंग के बारे में आपको इससे चर्चा किया था। जितने भी आकारांत शब्द होते हैं वो पुल्लिंग होते हैं, लेकिन कुछ क्या होंगे, अपवाद होंगे। ठीक है, यहां पर देख सकते हैं ये दया जो होती है वो पुल्लिंग है, माया जो होती है पुल्लिंग है, कृपा जो होती है पुल्लिंग है, कर्म बच गया, ये क्या है, सॉरी दया जो हो गया, माया जो हो गया, कृपा जो हो गया, वो पुल्लिंग नहीं है, ये सब क्या है, स्त्रीलिंग में आएंगे। क्योंकि आकारांत जो शब्द होता है या अकारांत जो शब्द होता है, जैसे कि सोना, सोना से मैं आपको एग्जांपल लेकर समझाता हूं। सोना क्या है हमारा, धातु के अंतर्गत आता है, पुल्लिंग के अंतर्गत यह आ जाता है। ठीक है, लेकिन ये कैसा है, आखिरी में कैसा शब्द आ रहा है, इसमें आकारांत शब्द आ रहा है। इन सब में भी आ रहा था अकारांत, लेकिन ये सब किसके अंतर्गत आते हैं, स्त्रीलिंग के अंतर्गत आ जाते हैं, स्त्रीलिंग के अंतर्गत। तो ये अपवाद वाले स्वरूप में आपको याद रखना है तीनों को। बच गया कर्म, कर्म आपका क्या हो जाएगा, पुल्लिंग हो जाएगा। तो राइट आंसर आपका क्या आएगा, पुल्लिंग शब्द कौन सा है, तो कर्म शब्द जो हमारा है वो पुल्लिंग शब्द हो जाएगा। क्लियर? ठीक है, जो समूह वाले शब्द होते हैं वो भी पुल्लिंग के अंतर्गत आते हैं, ये याद रखना, समूह वाले शब्द। क्वेश्चन नंबर फोर, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है? शुद्ध वाक्य वाले प्रश्न अधिकतर पूछे जाते हैं, आपको बताना है। ऑप्शन में देखो, इतने में क्या देखते हैं कि सामने नंगी तलवार लिए वह खड़ा है। ऑप्शन बी, वह अनेक वर्षों से वहां पढ़ता था, पढ़ाता था। तीसरा, तुम्हारे पिताजी को आने दो, तुम आने दो तो तुम्हें मैं मजा चखाता हूं। और ऑप्शन डी है उपयुक्त सभी। अब देखते चलो क्या उपयुक्त सभी आंसर आ सकता है क्या। तो तुम्हारे पिताजी को आने दो तो तुम्हें मैं मजा चखाता हूं, तो ये तो सही बात बोल रहा है, इसमें किसी भी प्रकार की त्रुटि नहीं दिख रही, ना मुझे हलन संबंधी, ना मात्रा संबंधी, ना और कोई भी जो फ्रेम जो बोलते हैं हम लोग इसको शब्दों को वाक्यों में जमाते हैं, उस प्रकार की भी कोई भी अशुद्धि नहीं दिख रही, तो ये तो सही है।
वह अनेक वर्षों से वहां पढ़ता था, पढ़ाता था, ये भी सही है, पढ़ता था और पढ़ाता के बीच में कॉमा आना जरूरी था, वो भी आया हुआ है। इतने अब दो ही दिख गए तो सीधा सीधा आंसर उपयुक्त सभी आ जाएगा। तीसरा फिर भी पढ़ लेते हैं। इतने में क्या देखते हैं कि सामने नंगी तलवार लिए वह खड़ा है, तो ये भी अपने आप में सटीक है, इसमें किसी भी प्रकार की मात्रा, हलंत या फिर शब्दों के फेरबदल की कोई भी त्रुटि मुझे दिखाई नहीं पड़ती। तो ये तीनों आपका राइट आंसर हो जाएगा, उपयुक्त सभी। अगला क्वेश्चन देखना, गोली मारना मुहावरे का अर्थ है। गोली मारना मुहावरे का अर्थ है हत्या करना, झूठ बोलना, उपेक्षा पूर्वक त्याग देना। ठीक है, ये तीन ऑप्शन दिख रहे हैं, चौथा नहीं दिख रहा है। ठीक, राइट आंसर दिख रहा है तो चौथा ऑप्शन देखने की जरूरत भी नहीं, उपेक्षा पूर्वक त्याग देना, ये हमारा राइट आंसर है। तो गोली मारना मतलब जैसे हम लोग किसी भी बात को बोलते हैं तो जैसे छोड़ना, हटाने यार, गोली मारने यार उस बात को, गोली मारने यार उस बात को का मतलब है गोली मारने उस चीज को, इसका मतलब क्या होता है कि हम लोग उसके ऊपर ज्यादा ध्यान देना नहीं चाहते हैं या उसको नेग्लेक्ट करना चाहते हैं, उसको अपने आप से दूर रखना चाहते हैं। तो क्या कर रहे हैं, उपेक्षा कर रहे हैं, उपेक्षा करके त्याग दे रहे हैं उसकी। तो उपेक्षा पूर्वक त्याग देने के लिए हम लोग किस मुहावरे का प्रयोग करते हैं, तो गोली मारना मुहावरे का प्रयोग किया जाता है। उ किस प्रकार का स्वर है, अग्र स्वर, मध्य स्वर, पश्च स्वर या इनमें से कोई नहीं। उ किस प्रकार का स्वर है, अग्र स्वर, पश्च स्वर, मध्य स्वर और पश्च स्वर। तो आंसर इसका जो आता है वो होता है पश्च स्वर। किस प्रकार का ये स्वर है, पश्च स्वर ये होता है। अब समझने वाली यहाँ पर ये बात है कि हम लोग टोटल बावन प्रकार के अक्षर पढ़ते हैं या वर्ण पढ़ते हैं पूरे वर्णमाला में, उनसे हमारे ऊपर हम, हमको प्रश्न पूछा जाता है। आगे और भी प्रश्न आएंगे तो वहां पर हम चीजों को समझेंगे। पहले यहाँ पर जो पूछा गया उसके आधार पर मैं आपको बता देता हूँ। टोटल हमारे पास ग्यारह स्वर वर्ण होंगे, स्वर बोला है तो टोटल ग्यारह होंगे। इन ग्यारह में अग्र स्वर, मध्य स्वर और पश्च स्वर में इनको कैटेगराइज किया गया है। क्या किया गया है, कैटेगराइज किया गया है। और कैटेगराइज किया गया है तो इसको कैसे कैसे किया गया है देखना। जो मध्य स्वर होता है उसमें हमारा आता है अ, जो पश्च स्वर होता है उसमें आता है आ, अग्र स्वर में आता है ई और ई, ई और ई आते हैं। ई ई के बाद क्या आता है उ, तो मध्य स्वर में केवल एक ही आता है, इसको छोड़ दो, इधर आ जाओ, उ और उ। ऋषि को छोड़ दो, एड़ी के ए और एनक के ए, फिर यहां आ गए, फिर है ये छोड़ना है मैंने बोला, तो और क्या आ जाएगा ओ औ। तो ये मेरे सारे क्या हो गए, ग्यारह स्वर वर्णों में से वे शब्द हो गए जो अग्र स्वर, पश्च स्वर या फिर मध्य स्वर के नाम से जाने जाते हैं। तो क्या हो गया, उ किस प्रकार का स्वर है, तो इसमें किसमें दिख रहा है उ, पश्च स्वर में हो रहा है, तो पश्च डायरेक्ट आंसर मैंने बता दिया। तो ये आपको याद करना होता। अब इसको जमा कर मैंने बता दिया तो वैसे ही ध्यान रखना, तीन प्रकार के होंगे, एक तो अग्र, मध्य और पश्च। अग्र, मध्य, पश्च। तो मध्य से शुरू करना है आपको, वो आएगा अ, फिर आएगा उसके नीचे आ पश्च में, फिर ऊपर जाएगा ई और ई, फिर इसको छोड़ देना, मध्य में एक ही आएगा मैंने बोला, फिर है उ और उ, फिर इसके बाद ए और ए, फिर ओ और ओ। तो लाइन से आता है अ आ, ई ई, उ उ, ए ए, ओ औ।
तो इसी प्रकार से आपको याद रखना है कि अग्र स्वर, मध्य स्वर, पश्च स्वर क्या क्या होंगे। क्लियर? इसी को फिर कहाँ कौन सा कंठ से निकलता है, कौन सा ओष्ठ से निकलता है, कौन सा सघोष है, कौन सा अघोष है, कौन सा अल्प प्राण है, कौन सा महाप्राण है, इस प्रकार से भी पूछा जाएगा। आगे क्वेश्चन के साथ समझते जाएंगे। क्वेश्चन नंबर सातवां, निम्नलिखित में से यण संधि का उदाहरण है। यण संधि का क्या उदाहरण होगा? तो पहले आपको यण संधि मालूम चलना चाहिए कि पहचानते कैसे हैं। तो यण संधि पहचानने का सबसे जो अच्छा या जीवंत उदाहरण है, हम मैं बोलना चाहूंगा वो क्या होगा कि कभी भी हम संधि करेंगे उसमें तो ये तो आधा य के साथ कोई आधा वर्ण दिखेगा, या तो व के साथ कोई भी आधा वर्ण दिखता है। हाँ, जहां कहीं भी आपको आधा वर्ण दिखे य और व के साथ, वो क्या यण संधि के अंतर्गत आ जाता है। य और व को विशेष ध्यान देना, इनके अलावा दूसरे को नहीं। जैसे यहाँ पर महोत्सव में आधा दिख रहा है, यहाँ पर भी तो दिख रहा है, लेकिन क्या वहां पर य और व है? नहीं है, तो ये दोनों नहीं हो सकते। ठीक है, तो ऑप्शन देखते चलते, महा प्लस औदार्य महोदार्य या महोदर्य, महोदार्य होना चाहिए, आखिरी मात्रा आएगी यहाँ। महा प्लस उत्सव महोत्सव, मनु प्लस अंतर मनवंतर, वधु प्लस उत्सव वधुत्सव। तो मैंने बोला व या य के साथ आधा मात्रा वाला शब्द आना चाहिए, मनवंतर में मुझे दिख रहा है व के साथ आधा ना, तो ये मेरा क्या हो जाएगा, यण संधि हो जाएगा। बाकी के बारे में भी चर्चा कर लेते हैं। यहाँ क्या है महोत्सव, यहाँ क्या है वधुत्सव। तो ओ वाली जो मात्रा होती है वो किसमें आती है, आपके गुण स्वर संधि के अंतर्गत आती है। औ वाला जो आती है तो गुण में क्या कर दो आप लोग, वृद्धि कर दो, तो ये किसमें आ जाएगी, वृद्धि स्वर संधि के अंतर्गत आ जाएगी। क्लियर हुआ? और जो बचा हुआ है वधुत्सव, कौन सी मात्रा दिख रही है, बड़ी उ की मात्रा, बड़ी उ की मात्रा किसमें आती है आपकी, दीर्घ स्वर संधि के अंतर्गत आती है। ठीक है, हमको प्रश्न में पूछा था यन, तो यन का आंसर था option C. Clear. Question number आठ, शुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन करो। तो शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा हो सकता है, शुद्ध वर्तनी वाला, तो यह विराट, विराट में हलंत, विराट या विराट। तो एक बात समझो, अभी हम लोगों ने क्या जीता है, वर्ल्ड कप जीता है। तो करंट अफेयर में एक क्वेश्चन तो ये भी आ सकता है कि 2024 टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप किसने जीता, तो इंडिया ने जीता। हमारा जो मेन की प्लेयर रहता है कौन रहता है, विराट रहते हैं, रोहित रहते हैं। विराट, तो जब टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हुआ है, हो सकता है वैसे ही क्वेश्चन पूछे जाए, तो बेसिकली आप इसको ध्यान में रखना। ये क्वेश्चन तीन बार आ चुके हैं अभी तक व्यापम के एग्जाम में, ठीक है, हो सकता है इस बार भी रिपीट हो जाए। तो देखो, अब विराट जब लिखते हैं आप देखते हमेशा आओगे क्या ये वाला लिखाया रहता है, तो आपको क्या लगेगा, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, लेकिन वो क्या है, गलत है। क्यों? क्योंकि विराट में हमेशा आखिरी में हलंत लगता है। व में छोटी की मात्रा आएगी सही है, र में अ की मात्रा आएगा ये भी सही है, लेकिन ट में क्या आना चाहिए, हलंत, जो कि किस ऑप्शन में है, ऑप्शन बी में है। तो हमारा राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन बी।
क्वेश्चन नंबर नौ, पौ बारह होना का अर्थ है, पौ बारह होना का क्या अर्थ है? ऑप्शन क्या दिए हैं? सुबह होना, लाभ होना, हानि होना या इनमें से कोई नहीं। तो पौ बारह होना, एक बात बताओ, पौ भी आ रहा है और बारह भी आ रहा है, तो पौ को आप पाव से समझना, पाव बारह होना, तो पाव बारह हो गया मतलब क्या हो गया, बढ़ गया, यही समझना बस। पाव से क्या हो गया, वो बारह बारह हो गया, बढ़ गया। तो इसमें क्या हुआ, आपको सुबह हो गया, लाभ हो गया, हानि हुआ, इनमें से क्या नहीं हुआ। तो सीधी सीधी बात है, पाव बारह होना का मतलब क्या निकलेगा, आपको क्या हुआ है, लाभ हुआ है, ठीक है। तो पाव बारह को पाव से बारह हो गया, इसी प्रकार से ही याद रखना तो या, इजिली याद रहेगा। क्वेश्चन नंबर दस, पलक किस भाषा का शब्द है? पलक किस भाषा का शब्द है? तो भाषा के लिए आपको जानना जरूरी है कि पलक आता कैसे और इसको हम लोग याद कैसे करेंगे। इसको याद करने की बहुत सारी टेक्निक है, तरीके हैं, वो मैंने बताया हुआ है। आप कोर्स परचेज करके और भी पढ़ेंगे वहाँ तो और भी ज़्यादा मात्रा में आपको सारी तरीके के, चाहे हिंदी, मैक्सिकन, यूनानियन, डच, चीनी, फ्रांसीसी, पारसी, पुर्तगाली, ये जो जितने भी शब्द हमारे हिंदी के बोलचाल में यूज़ किए जाते हैं उनको ट्रिक के माध्यम से बताया गया। कुछ को मैं यहाँ पर बताते चलूंगा, जो जो आते जाएगा। तो पलक किस भाषा का शब्द है? तो पलक में क्या दिया है, संस्कृत, हिंदी, पारसी, सॉरी फारसी या फिर अरबी। तो ये हमारा फारसी का होता है। कैसे याद रखना, तो फंसने से याद रखना। हमारी पलक जो है वो हमारे ऊपर, आंखों के ऊपर के लेयर पर रहती है। कभी भी धूल या डस्ट उड़ते रहती है, कीड़े आते रहते हैं। आप बाइक पे जा रहे हो, स्कूटी से जा रहे हो, तो क्या हो सकता है कि वो कीड़े हमारे आंखों में और फंस सकते हैं, धूल के कण आ सकते हैं। उनको आने से पहले ये पलक क्या कर देता है, रोक देता है, मतलब फंसा लेता है। तो फंसाने से क्या याद रखोगे, फारसी। क्लियर। संस्कृत के जो हूबहू संस्कृत से लिए, जैसे वंश, जैसे कि पक्ष, जैसे कि और क्या बोलूं, वत्स, और क्या बोल सकता हूं मैं, पुत्र, ठीक है। तो ये सारी जो होते हैं वो क्या होते हैं, हमारे संस्कृत के वो शब्द होते हैं। हिंदी सामान्य बोलचाल में हम लोग जो अभी यूज कर रहे हैं वो सब क्या है, हिंदी है। जो अभी मैंने यूज वर्ड यूज किया वो क्या है, अंग्रेजी का है। हॉस्पिटल में बोलता हूँ वो सब क्या होता है, अंग्रेजी का शब्द होता है। अरबी का क्या होंगे, अरबी से आप सीधा सीधा याद रख लेना, औकात, आदमी, औरत, अमीर, ठीक है, दौलत, ये सब जो चीज याद रख सकते हो। वकील, जो ज्यादा अमीर रहेगा वही क्या रखेगा, वकील रख सकता है, बाकी कोई रख सकता है क्या, वकील नहीं। तो जो ज्यादा अमीर है वो क्या रखेगा, वकील रखेगा। तो ये याद रखना। और भी चीजें मैं बताते चलूंगा।
ग्यारहवा क्वेश्चन, जो धरती फोड़ कर निकलता है, स्वयंभू, उद्भव, उद्बीज, धराभव। तो जो धरती फोड़ कर निकलता है उसको क्या हम लोग क्या बोलते हैं? उद्भीज बोलते हैं। क्या बोलते हैं उसको? उद्भीज बोलते हैं। ऑप्शन नंबर सी, उद्भीज बोला जाता है उनको। अब स्वयंभू शब्द आपने कहीं ना कहीं सुना होगा, जैसे हम लोग शंकर भगवान के लिए कौन सा शब्द यूज करते हैं? शंभू बोला जाता है उनको, शंभू। और वही क्या है? स्वयंभू है। अगर शाब्दिक अर्थों में वर्तनी की दृष्टि से आप शुद्ध रूप देखोगे तो उसी को ही स्वयंभू बोला जाता है। तो स्वयंभू अगर पर्यायवाची में पूछे तो शिव जी को बोल सकते हो, शंकर जी को बोल सकते हो, ठीक है। लेकिन स्वयंभुज होता क्या है? अगर अनेक शब्दों के एक शब्द के रूप में बोलूं तो जो स्वयं ही उत्पन्न हुआ हो, स्वयं से स्वयं उत्पन्न हुआ स्वयंभुज। धरती फोड़कर उत्पन्न हुआ उद्बीज। धरती फोड़कर और क्या क्या उत्पन्न होते हैं? जो आप मशरूम खाते हो, फूटू जिसको बोलते हैं हम लोग छत्तीसगढ़ी में, वो फूटू क्या है? वो भी उद्बीज है एक प्रकार का। जितने भी आप फूटू देखते हो वो क्या है? जो जमीन पर उगते हैं, कई ठोक तो काष्ठ भी उगते हैं, काष्ठ मतलब लकड़ियों पर, लेकिन जो जमीन से होता है वो उद्बीज है। क्वेश्चन नंबर बारह, विहित शब्द का विलोमार्थी शब्द क्या है? विहित शब्द का विलोमार्थी शब्द क्या है? विहित शब्द का तो ऑप्शन दिया सहित, निषिद्ध, विपिन्न और विपन्न और मिलित। तो विहित का होता है, विहित का होता है निषिद्ध। विहित का क्या होता है आपका? निषिद्ध होता है। अब सहित का क्या हो सकता है? तो सहित का विहीन लिखो या रहित बोलो भाई, विहीन लिख सकते हैं हम लोग। जैसे ज्ञान सहित, ज्ञान विहीन या ज्ञान रहित, ये बोलो। विपन्न, विपन्न का आप सीधे सीधे संपन्न बोल सकते हो। मिलित का क्या बोलोगे? उन्मिलित बोल सकते हो। राइटिंग पे मत जाना, बाकी जो बोल रहा हूं उस पर ज्यादा ध्यान देना, ठीक है। नहीं तो मेरे राइटिंग पे जाओगे तो हो सकता है आपको बोल कुछ और रहा हूं, लिखा और कुछ रहा हो, इसलिए किस पे ध्यान देना ज़्यादा से ज़्यादा मेरे शब्दों पर। तो विहित शब्द का विलोमार्थी क्या हो जाता है? हमारा निषिद्ध हो जाता है। सहित का किस क्या होता है? विहीन होता है। विपन्न का क्या होता है? संपन्न होता है। और मिलित का क्या होता है? उन्मिलित होता है, ठीक है। तेरहवां क्वेश्चन, निर्वासित में प्रत्यय है। निर्वासित में किस प्रकार का प्रत्यय है? तो प्रत्यय होता क्या है भाई? जो किसी शब्द या शब्दांश के अंत में जुड़कर उसके क्या बोलना चाहिए कि अर्थ में थोड़ा सा परिवर्तन ला दे, प्रत्यय कहलाता है। कहाँ जुड़ता है? शब्द के अंत में। अब शब्द के अंत में तो ये अलग अलग प्रकार के हो सकते हैं। तो मुख्य रूप से प्रत्यय दो प्रकार के होते हैं, मैंने बताया था पिछले लेक्चर में भी। एक तद्धित होता है और एक कृत। कृत क्या होता है? जिसको हम लोग कृत कृत के साथ अगर कोई प्रत्यय जुड़ता है उसको कृदंत के नाम से जानते हैं। तो कृत क्या होता है? कृत प्रत्यय क्या होता है या कृदंत क्या होता है? तो जब कभी भी धातु या क्रिया के साथ कोई प्रत्यय लगता है, जब कभी भी धातु या क्रिया के साथ कोई प्रत्यय लगता है तो हम लोग उसको बोलते हैं कृदंत, ठीक है।
तो तद्धित क्या होगा? क्रिया और धातु को छोड़कर बाकी सब, बाकी सब में क्या आएगा? संज्ञा आएगा, सर्वनाम आएगा, विशेषण आएगा और आपका अव्यय आएगा। इनके साथ अगर कोई प्रत्यय जुड़ता है तो वो तद्धित प्रत्यय कहलाता है। तो प्रत्यय कितने प्रकार के? दो। कौन कौन से? कृत कृदंत बोलो या तद्धित बोलो या कृत या तद्धित बोलो, ठीक है। अब ये निर्वासित था, इसमें कौन सा प्रत्यय है? इक, इत या सित, क्या प्रत्यय भाई? तो आखिरी में निर्वास में इत जुड़ता है, निर्वास में क्या आकर जुड़ता है? इत। तो हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा? इत हमारा प्रत्यय हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थर्टीन के लिए। तो इत प्रत्यय क्या है? निर्वासित के साथ जुड़ा हुआ प्रत्यय है। अगला क्वेश्चन, मिलन गहरी नींद में था, इस वाक्य में नींद संज्ञा का लिंग है। तो नींद आया, तो मिलन, कुछ शब्दों को ना आपको क्या करना है, एक बार सोच कर देखना है कि वो क्या स्त्रीलिंग वाले जो हमारे सहायक वर क्रियाएं लगती है, सहायक क्रियाएं लगती उनके साथ सही है या क्या बोलते हैं कि पुल्लिंग वाले के साथ। जैसे कि क्या बोलूंगा, जैसे लड़का खेलता है या राम खेलता है और सीता क्या बोलूंगा, खेलती है, तो आ और ई का फर्क आया ना, क्रिया के साथ उसके लिंग के आधार पर क्रिया में चेंजेस आया ना। वैसे ही जब नींद के बारे में बोलूं तो नींद, अच्छी नींद आई, आज मुझे अच्छी नींद आई। आप ये बोलते हो क्या आज मुझे अच्छी नींद आया? प्रोनाउंसिएशन में ही आप देखोगे, उच्चारण की दृष्टि से ही आप देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि अच्छा नींद आया, ये थोड़ा सा ऑड लगता है, जबकि अच्छी नींद आई ये अच्छी लगती है, ठीक है। तो ये नींद आई, आई वाला किसमें लगता मैंने बोला था स्त्रीलिंग में, तो संज्ञा नींद संज्ञा का लिंग क्या हो जाएगा? सीधा सीधा स्त्रीलिंग हो जाएगा। तो नींद क्या है? स्त्रीलिंग है। क्लियर। पंद्रहवा क्वेश्चन, नीलांबर शब्द में कौन सा समास है? नीलांबर, तो नीलांबर शब्द के लिए समास के चार ऑप्शन दिए गए, बहुव्रीहि समास, तत्पुरुष समास, कर्मधारय समास या फिर द्वंद्व समास। तो इसका राइट आंसर जो होता है वो होता है कर्मधारय समास। क्या होता है? कर्मधारय समास। नीलांबर का अगर आप शाब्दिक उच्चारण या उसके अर्थ की दृष्टि से समझोगे तो उसका अर्थ क्या हो जाएगा? नीला है जो अंबर, नीला है जो अंबर या वस्त्र, अंबर को ही वस्त्र बोलते हैं, तो वो क्या हो जाता है? कर्मधारय। तो है जो, जैसे महापुरुष महान है जो पुरुष, इस प्रकार के है जो, है जो वाले जो शब्द आते हैं वो कर्मधारय समास के लिए आते हैं। इसमें दोनों पद क्या होते हैं? हमारे प्रधान होते हैं। अब लग रहा होगा कि क्या ये बहुव्रीहि समास हो सकता था, तो ये नहीं होता बहुव्रीहि समास। क्यों नहीं होता? क्योंकि बहुव्रीहि समास में किसी तीसरे की ओर इशारा करते हैं। तो नीलांबर एक शब्द आपको लगेगा, क्योंकि हम लोग पढ़ते आते हैं श्वेतांबर, दिगंबर, पीतांबर, लंबोदर, नीलकंठ, तो वो जो शब्द होते हैं ना वो बहुव्रीहि और कर्मधारय दोनों के अंतर्गत आते हैं, जितने मैंने बाकी नाम लिए। लेकिन ये जो नीलांबर है वो आपको कर्मधारय में ही देखने के लिए मिलता है।
क्वेश्चन नंबर सोलह। अच्छा, बाकी को भी मैं यही समझा देता हूं और क्या क्या चीजें थे। बहुब्रीहि के लिए तो बता दिया, किसी तीसरे की ओर इशारा करेंगे। तत्पुरुष, ये पूरे आपके कारक के ऊपर डिपेंड करता है। छह प्रकार के होते हैं, कर्ता कारक के ऊपर, करण के ऊपर, अधिकरण के ऊपर, संप्रदान के ऊपर, अपादान के ऊपर, संबंध के ऊपर। तो इन छह के ऊपर डिपेंड करता है कौन आपका तत्पुरुष। इसके अलावा नई तत्पुरुष समास होता है और एक दो और भी होते हैं, लेकिन नई को आपको स्पेशली याद रखना है। ऐसे शब्द जिससे न का भाव उत्पन्न हो रहा हो और बाकी कोई समास आपको समझ में ना आ रहा हो, नई तत्पुरुष समास। क्लियर। द्वंद्व समास क्या होगा? द्वंद्व समास अपने आप में तीन प्रकार के होते हैं, जैसे बहुब्रीहि चार होता है, कर्मधारय चार होता है, वैसे ही द्वंद्व भी चार प्रकार के होते हैं, सॉरी तीन प्रकार के होते हैं। इतरेतर द्वंद्व, ठीक है, समाहार और वैकल्पिक, ये तीन प्रकार के होते हैं। इनमें क्या होता है, हमेशा डैश के चिन्ह से जुड़े रहते हैं। कैसे? जैसे कि राधा कृष्ण, या इसी को मैं और क्या बोल सकता हूँ, राधा और कृष्ण, सीता राम या राम सीता, ठीक है। और क्या बोल सकते हैं, आज कल, आज और कल, चाय पानी, चाय पानी हो गया, तन मन धन ये हो गया, ठीक है। अब उसमें आपको समझना रहता है कि कौन सा वैकल्पिक है, कौन सा इतरेतर द्वंद्व है और कौन सा समाहार है। तो उसके लिए द्वंद्व वाला जो हमारा लेक्चर रहेगा वो देख लेना, ठीक है। सॉरी द्वंद्व वाला बोलता हूँ, समास वाला। क्वेश्चन नंबर सोलह, ओखली में सिर दिया तो मुसलों से क्या डर, ओखली में सिर दिया तो मुसलों से क्या डर, इस लोकोक्ति का क्या अभिप्राय है? काम करने पर उतारू होना, निडर होना, धान कुटना या श्रेष्ठ कृषक होना। तो ओखली में सिर दिया तो मुसलों से क्या डरना, यहां से क्या समझ में आ रहा है भाई, सिर दिया तो मुसल से क्या डरना, तो धान कुटने वाला संदर्भ तो नहीं दिख रहा है। निडर होना शायद आपको लग रहा हो, कृषक होने वाली यहाँ पर कोई बात नहीं है। तो ये ए और बी में से क्या हो सकता है? तो ओखली में सिर दिया तो मुसलों से क्या डरना, आपको मैं शाब्दिक अर्थ समझा दूंगा तो आप कभी गलत नहीं करोगे। निडर होने का मतलब क्या होता है कि मैं साहसपूर्ण कोई काम कर रहा हूँ। यहाँ पर ओखली में सिर दिया तो मुसलों से क्या करना है, यहाँ साहसपूर्ण कार्य नहीं दिख रहा है। इसका तात्पर्य ये निकलता है कि अगर मैंने किसी काम को कर लिया तो अब उसको मैं कंप्लीट ही करूंगा, चाहे वो कितना भी मुश्किल हो। तो वो बोलना चाह रहे कि ओखली में सिर दिया तो फिर मुसलों से क्या डरना, मतलब कोई काम हाथ में लिया है तो फिर कठिनाइयों से क्या डरना। तो ये क्या बनेगा सेंस, काम करने पर उतारू होना, कि आप कठिनाइयों से नहीं डर रहे हो, मतलब आप क्या करना चाह रहे हो कि काम को पूर्ण रूप से करना चाह रहे हो। जैसे आपका अभी प्राथमिक काम क्या होना चाहिए, सारे कामों को छोड़कर पढ़ाई करना, ठीक है। आपने फॉर्म भरा है जिस दिन आपको नहीं आता था कोई भी चीज, तो आपको हमारा कोर्स परचेस करना चाहिए था और वहां से आप पढ़ते हुए आगे बढ़ने चाहिए थे, ठीक है। लेकिन फिर भी अभी आपके पास समय है, तो ये आप लोगों के लिए भी लागू होता है कि आपने फॉर्म भर लिया, आप गवर्नमेंट जॉब में जाना चाहते हो, तो आपने क्या किया, ओखली में सिर दिया। अब मुसलों से कोई डरने की आवश्यकता नहीं है, आप तैयारी करते जाओ, हमारे यूट्यूब यूट्यूब चैनल के साथ जुड़े रहो, साथ में हमारे कोर्स परचेस कर लो, आप आसानी से पार हो जाओगे, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर सत्रह, किन व्यंजनों को अर्धस्वर कहा जाता है? किन व्यंजनों को अर्धस्वर कहा जाता है? तो न, ण, स, श, व, य, इनमें से कोई नहीं। तो अर्धस्वर मतलब ना कि ये स्वर के समान क्या करेंगे, उच्चारण में आएंगे। तो वो व और य वाले जो शब्द होते हैं, या फिर मैं इसी को बोल सकता हूं य वर्ग, यण, यण बोलते हैं इसको, य व र ल, ये जो होते हैं अर्धस्वर के अंतर्गत आते हैं, और विशेषकर य और व को अर्धस्वर कहा जाता है, विशेषकर इस बात को ध्यान रखना, आते ये चारों हैं। तो य और व हमारे अर्धस्वर के अंतर्गत आते हैं। अब मुझे कमेंट करके आप लोग बताइए, मैंने कई बार इसको पढ़ाया है कि व और य इसको किस प्रकार का हम लोग व्यंजन बोलते हैं। जैसे क हो गया, ये क्या है, स्पर्श व्यंजन है, श वाले भी स्पर्श व्यंजन है, कुछ क्या होते हैं अलग अलग प्रकार के व्यंजन होते हैं ना, कुछ द्विगुण व्यंजन हो जाते हैं। तो वैसे ही व और य को हम लोग किस व्यंजन के रूप में जानते हैं। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, निम्नलिखित में से शुद्ध शब्द कौन सा है? और आप सभी ने लास्ट बार जो मैंने क्वेश्चन पूछा था कि पाठक के लिए सही बहुवचन क्या होगा, तो पाठक जन, पाठक वृंद, पाठक गण, ये सभी के सभी ही क्या होते हैं, उसके बहुवचन होते हैं। ठीक है, वैसे इसका भी आप लोग को आंसर करके बताना है। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, निम्नलिखित में से शुद्ध शब्द कौन सा है? अगामी, कालिदास, साधु या छिपकली। तो इसमें जो छिपकली शब्द है वो मेरा शुद्ध दिख रहा है, क्योंकि इसमें छोटी की मात्रा छ में आती है और बड़ी की मात्रा ल में आती है, तो छिपकली इसको बोलते हैं। साधु जो होता है ये गलत है, इसका लिखावट ये होता है छोटी ऊ की मात्रा, और साधु एक ऐसा शब्द है जो आपके बहुवचन और एक वचन दोनों में समान रूप से प्रयोग किया जाते हैं, मतलब ये वचन में परिवर्तन नहीं आता है। साधु एक वचन में भी ऐसे ही लिखा जाएगा और बहुवचन में भी ऐसे ही लिखा जाएगा। कालिदास इसमें ल में छोटी की मात्रा आती है, मतलब मैं इसको कैसे लिखूंगा, कालिदास, इस प्रकार से, क्योंकि ल में मुझे भार कम देना पड़ रहा है, मात्रा छोटी आएगी। आगामी नहीं होता, ये होता है आगामी। कभी भी कोई भी वर्ष होता है तो आगामी वर्ष बोलते हैं, कोई भी परीक्षाएं होती तो आगामी परीक्षाएं होती हैं, तो आगामी आती है। क्लियर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अति प्लस आवश्यक किस संधि का उदाहरण है? अति प्लस आवश्यक क्या बनेगा भाई, अगर मैं जोड़ दूं तो क्या बनेगा, सबसे पहले जोड़ कर देख लो, ये बनेगा अत्यावश्यक। मैंने क्या बोला था, जब कभी भी इस प्रकार के कोई भी आपके क्या आते हैं, संधि आते हैं, अगर उस संधि में ये ई और आ या फिर इस प्रकार की मात्राएं आपस में आकर जुड़ती हैं और क्या बना लेती हैं, आधा आपका या या व बना लेती है, यही मैं समझाया था। तब उसमें क्या होना चाहिए आपका? यण संधि। तो ऑप्शन देने देखकर आप आसानी से बता पाओगे क्योंकि आधा या आ रहा है किसी, सॉरी पूरा या आ रहा है किसी आधे शब्द या अक्षर के साथ, वर्ण के साथ, तो यण संधि ये होती है। ठीक है, अयादि संधि कैसे पहुंच जानोगे? वहां पर आय, अय, अव, आव, आवी, आई, इस प्रकार के ना प्रोनाउंसिएशन बीच में देखेंगे। जैसे यहाँ पर अत्यावश्यक दिख रहा था ना, तो आव यहाँ पर दिख रहा है, लेकिन ये क्या है, आधा ता और य के साथ है, तो हमेशा ही क्या आएगा, यण संधि आएगा। और जहां पर टूटता है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट रहता है, तो टूटने वाला पोर्शन था त और य, अ, यहाँ पर त के बाद यह आधा त और य में कन्वर्ट हो गया, तो आधा जुड़ने के बाद ये य का प्र, अ, की उपस्थिति आ जाती है और जो पूरा शब्द था आधा में हो जाता है, तो यण। टूटने वाला स्थान अगर यहाँ पर होता, अत्या प्लस वश्यक अलग हो जाते, तब हम लोग यहाँ पर क्या आते हैं, आव वाले में आता, अयादि में आता। आगे देखेंगे जैसे गा, गायक, पवन और ये सब रहता है, गोपद, ये सब जो रहते हैं वो हमारे किसके अंतर्गत आ जाते हैं, गोपद नहीं, नयन, ये सब आते हैं, नाविक आता है, ये सब किसके अंतर्गत आएंगे, अयादि संधि के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, वृद्धि में क्या होता है, जो गुण स्वर संधि होता है उसकी मात्राओं में वृद्धि हो जाती है, मतलब ए, ओ और अर वाली मात्राएं गुण स्वर संधि में आती हैं, वो अगर ए हो जाए, औ हो जाए और अर का बड़ा मात्रा लग जाए तो वो वृद्धि में आ जाता है। दीर्घ क्या होती है, जितने भी बड़ी बड़ी मात्राएं हो, मतलब आ की मात्रा में टूटे, बड़ी ई की मात्रा में टूटे या जुड़े, बड़ी ऊ की मात्रा में टूटे या जुड़े, तो हमारे दीर्घ स्वर संधि के अंतर्गत आती है। और यन तो मैंने बता दिया। क्वेश्चन नंबर बीस, इनमें से गुणवाचक विशेषण कौन सा है? तो गुणवाचक विशेषण से पहले आपको समझना होगा कि विशेषण क्या होता है, विशेषण होता क्या है। तो अभी मैंने बताया भाई कि संज्ञा होता है, सर्वनाम होता है, क्रिया होता है, विशेषण होता है, क्रिया विशेषण होता है, अव्यय होते हैं। ये जब मैं प्रत्यय पढ़ाया तो बताया कुछ धातु होते हैं। तो इनमें जो संज्ञा और सर्वनाम चीजें होती हैं, इन चीजों की अगर कोई विशेषता बताने वाला शब्द होता है तो उनको हम लोग सीधा क्या बोलते हैं, विशेषण बोलते हैं। तो विशेषण मेरा क्या हुआ, संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताने वाले पद या शब्द को हम लोग विशेषण कहते हैं। अब विशेषता कैसे बताएगा, जैसे कि किसी लड़की के बारे में बात करें तो वह लड़की सुंदर है, तो लड़की क्या हो गई, सर्वनाम हो गई, और सुंदर क्या होगा, उसकी विशेषता बता दिया आपने। जैसे कि आम के फल के बारे में बात करें तो यह आम मीठा है, तो आम को मैं क्या बता रहा हूं, मीठा बता रहा हूं, तो ये आम की क्या हो गई, विशेषता है। अब विशेषण के अंतर्गत ही एक आता है प्रविशेषण, और प्रविशेषण क्या होता है, जो विशेषण की विशेषता बताए, जो विशेषण या क्रिया विशेषण की विशेषता बताए वो हमारा प्रविशेषण कहलाता है। ठीक है, अब प्रविशेषण कैसे कहलाएगा भाई? तो सीधी सी बात है, जैसे अब मैं आम को ही बोलूं, आम मीठा है, तो वही मैं बोल दूं यह आम बहुत मीठा है, तो ये बहुत किसके पहले लग रहा है? मीठा के पहले। तो ये मीठा की क्वालिटी को बता रहा है कि मीठा तो है लेकिन बहुत ज्यादा मीठा है, तो ये बहुत हमारा शब्द क्या हो जाएगा? प्रविशेषण। ठीक है, वैसे ही मैं किसी धावक के बारे में बताऊं कि वह दौ-, तेज दौड़ता है, तो वह तेज दौड़ता है तो तेज क्या हो गया? मेरा विशेषण हो गया दौड़ने के लिए। वह बहुत तेज दौड़ता है तो बहुत क्या हो गया? तेज के पहले लग रहा है और तेज के लिए लग रहा है कि बहुत तेज बताने के लिए, तो मेरा प्रविशेषण हो जाएगा। समझ में आया? तो वैसे ही अब विशेषण मुख्य रूप से चार प्रकार के होते हैं आपके। एक तो गुणवाचक होता है, एक संख्यावाचक होता है, एक परिमाणवाचक, परिणाम नहीं है ये परिमाण है, मतलब कोई भी चीज का माप तौल करते हो परिमाण में आता है। और एक होता है आपका सार्वनामिक विशेषण। अब इसके भी अपने अपने अलग अलग प्रकार होते हैं भाई, कोई छह प्रकार का है, कोई सात प्रकार का है, कोई फिर से चार प्रकार का है। उस प्रकार पे ना जाते हुए आप बेसिकली इनको ध्यान में रखना, और इनके डिटेल चाहिए तो मैंने इनका डिटेल भी आपको पढ़ाया हुआ है यूट्यूब पर, सारे इसके MCQs हैं, Playlist आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो वहां से आप देख सकते हैं। तो अब गुणवाचक के अंतर्गत क्या आ सकता है संख्या में, परिमाणवाचक में और सार्वनामिक विशेषण में क्या आ सकते हैं मैं बता सकता हूँ। ये नाम से स्पष्ट है, सार्वनामिक। सार्वनामिक मतलब जिस भी सर्वनाम के द्वारा विशेषण के रूप में प्रयोग किया जाए वह सार्वनामिक विशेषण हो जाएगा। जैसे कि घर क्या है, एक मैं, संज्ञा के पद में आ जाता है घर। मैं बोलूंगा कि यह घर मेरा है, तो यह घर मेरा है, तो घर मेरा है मैं बोल सकता था। यह घर बताया मतलब मैं पर्टिकुलर घर के बारे में बोल रहा हूं कि यह घर मेरा है। जैसे ये पेन के बारे में बोलूं, यह पेन है, यह पेन मेरा है बोलूं, तो यह पेन मेरा है मैं तो यह किसके लिए यूज हो रहा है, उस पेन के लिए जो मेरे से संबंधित कर पा रहा है, तो सार्वनामिक विशेषण हो गया, क्योंकि उस पेन को यह शब्द से क्या किया जा रहा है, उसकी विशेषता बताई जा रही है। क्योंकि पेन तो वहां पर बहुत सारे हैं, या फिर बोर्ड ले लूं, या फिर कपड़े ले लूं, शर्ट ले लूं, जूते ले लूं, मैं अगर गाड़ियां ले लूं, अगर पार्किंग में रख कर मैं बता रहा हूं कि यह गाड़ी मेरी है, तो गाड़ी की विशेषता यह से बताया जा रही है, इसलिए वहां पर सार्वनामिक विशेषण आ जाएगी। ठीक, तो जितने भी सर्वनाम के रूप में विशेषण प्रयुक्त किए जाएंगे सार्वनामिक, ये भी अनिश्चय, निश्चय, प्रश्नवाचक, ये सब इसमें आ जाते हैं। परिणा-, परिमाणवाचक में, परिमाणवाचक में नाप तौल, किलो, पाव, डेढ़ किलो, आधा किलो, तो ये निश्चय परिमाण और अनिश्चय में होते हैं। निश्चय मतलब निश्चित रहेगा कि पांच किलो है, तीन किलो है, दो किलो है। अनिश्चित रहेगा कि थोड़ा सा है, कुछ है, बहुत है, इस प्रकार का। संख्यावाचक में संख्या बताएगा दो, चार, पाँच, छह, सात, दो गुना, तीन गुना, छह गुना, आठ गुना, प्रथम, द्वितीय, तृतीय संख्या में आ जाएगा। गुणवाचक गुण को बताएगा, नया है, पुराना है, काला है, पीला है, प्राचीन है, आधुनिक है, नवीनतम है, ठीक है, गोल है, मोटा है, पतला है, लंबा है, ये सब जो बताएगा उसके आवरण के बारे में बताएगा, गुणवाचक विशेषण हो जाता है। ठीक है, प्रश्न में पूछा था कि गुणवाचक विशेषण कौन सा है, चौगुना नया कुछ तीन, चौगुना संख्या दिख रहा है भाई, नया नया पुराना बताता है, मतलब गुणवाचक, ये राइट आंसर हो गया। कुछ अनिश्चयवाचक था, अब अनिश्चयवाचक ये तो सर्वनामी में भी आ सकता है और या फिर संख्या में भी आ सकता है, संख्या बोलता हूँ परिमाण में भी आ सकता है कि कुछ पाव, तो कुछ के साथ पाव लगना जरूरी है तब बताएगा वो। तीन संख्यावाचक, तो हमारा राइट आंसर क्या हो गया, नया। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखो, शुद्ध वाक्य चुनिए, साहित्य और जीवन का घोर संबंध है, बंदूक एक बहुत ही उपयोगी शस्त्र है, लड़का मिठाई लेकर भागता हुआ घर आया, ये तीन ऑप्शन दिए गए हैं। चौथा ऑप्शन क्या है यहाँ पर क्लियर नहीं है, मैं एक बार आपको बता देता हूँ। आपका पत्र मिला, धन्यवाद। पहला ऑप्शन क्या था हमारा, वो अब वो छूट गया। साहित्य और जीवन में घोर संबंध है, ऐसा वहां पर लिखा हुआ है। ये कॉपी हो जाता है क्या? कॉपी नहीं होता ना, चलो मैं फिर से लिख देता हूँ। ये हमारा तीसरा ऑप्शन था और नीचे वाला चौथा। ये हूबहू मैंने एग्जाम से उठाया हुआ है, एग्जाम में आया हुआ है प्रश्न है। इसमें एक कमी है, उस कमी को मैं उजागर करते हुए आपको ये समझाना चाहता हूँ। अब देखो, व्यापम या पीएससी जो आंसर लेता है उसको आंख मूंद कर अंधे व्यक्ति की तरह आपको भरोसा करना है, ठीक है। जितना आप अपने माता पिता और किसी दूसरे पार्टनर के ऊपर भरोसा नहीं करते, उससे ज़्यादा आपको पीएससी और व्यापम के आंसर पर भरोसा करना होगा, क्योंकि ये अगले बार सेम टू सेम फिर से पूछा गया तो हो सकता है यही आंसर ले, क्योंकि दो बार आ चुके हैं और एक ही टाइप के आंसर को लिया गया। इसमें बेसिक सी बारीकी सी बहुत महीन गलती है, वो क्या है मैं समझाना चाहता हूँ आपको, ठीक है। बाकी ये सही था, उसने आंसर जब लिया, आपका मित्र, आपका पत्र मिला, धन्यवाद, तो ये सही है। चारों में जो सही वाक्य कौन सा पूछा जा रहा है, तो आपका पत्र मिला, धन्यवाद, यही होना चाहिए। दोनों जगह आपको फुल स्टॉप मिलना चाहिए, यहाँ पर फुल स्टॉप की जगह ये भी मिल सकता है, चलेगा।
लेकिन यहाँ पर था साहित्य और जीवन का घोर संबंध, तो घोर तो कभी नहीं होता, या तो घनिष्ठ संबंध होता है या अभिन्न संबंध होता है। और घनिष्ठ में ट नहीं लगता, ठ लगता है, तो घनिष्ठ संबंध होता है या फिर अभिन्न संबंध होता है, ये सही होता, तो ये तो गलत था। बंदूक एक बहुत ही उपयोगी शस्त्र है, इस पर आते हैं। और एक था लड़का मिठाई लेकर भागता हुआ घर आए, तो भागता नहीं आएगा भैया, दौड़ता आएगा वो। कैसा आएगा? दौड़ते हुए घर आएगा। तो वह लड़का मिठाई लेकर दौड़ता हुआ घर आया, तो भागता की जगह दौड़ता हुआ रहा, ठीक है। तो अब से सही होता, तो अब ये दोनों तो गलत थे, ये सही था मैंने बता दिया। इस पर आकर अटकती है सुई, कैसे अटकती है ये समझना। एक बंदूक एक बहुत ही उपयोगी शस्त्र है। एक होता है शस्त्र और एक होता है अस्त्र, ये दोनों के डिफरेंस को आपको समझना होगा। व्यापम में जो आंसर लिया गया और उसमें क्या है कि ये शस्त्र जो लिखा गया है उसको गलत लिया गया है, बट मेरे अनुसार और जो भी बुक्स मैंने पढ़ी है उसमें जो बताया गया है कि शस्त्र और अस्त्र के बीच में डिफरेंस लेते हुए, तो हमारा शस्त्र के अकॉर्डिंग सही होता, लेकिन अस्त्र के रूप में इसको सही माना गया था शायद, इस वजह से गलत लिया गया था। कैसे? शस्त्र और अस्त्र में बेसिक डिफरेंस होता है, दोनों ही क्या होते हैं, हथियार होते हैं, मारने वाले हथियार होते हैं। जो अस्त्र होता है उसको हम लोग फेंक कर मारते हैं, जैसे कि भाला या धनुष। धनुष से मैं अगर तीर मारूंगा तो तीर जो जा रहा है वो क्या है, मेरा अस्त्र है। भाले से मैं मारूं तो भाला मैंने फेंक कर मारा तो क्या है, अस्त्र है। तो जितनी भी चीजें जो हम फेंक कर मार, मार सकते हैं तो वो अस्त्र कहलाता है। अगर मैं चाकू हाथ में लेकर मारूं तो शस्त्र है, लेकिन वही चाकू मैं क्या फेंक कर मारूं तो अस्त्र है, ठीक है। तो आपको मारना नहीं है ना फेंक कर ना हाथ में पकड़ के। तो जब अगर आप हाथ में पकड़ कर मार रहे हो तो क्या हो गया, शस्त्र, और ये अस्त्र। तो फेंक कर मारने वाली चीजें अस्त्र कहलाती है और हाथ में पकड़ कर मारने वाली चीजें शस्त्र। अब बंदूक के बारे में एक बात करो, बंदूक आप हाथ में रख कर मारते हैं या बंदूक से ऐसे फेंक कर मारते हैं? फिल्मी स्टाइल वाला भूल जाओ ना कि उसमें गोली खत्म हो गई तो फेंक के मार रहे हैं। नॉर्मल केस में बंदूक चलते हैं तो या चलाते हैं तो क्या है, आप हाथ में लेकर उससे ट्रिगर करते हो और बंदूक की गोली आगे तक जाती है और मार करती है। तो गोली के बारे में पूछा जाए, बंदूक की गोली तो अस्त्र है, लेकिन बंदूक अपने आप में हथियार है, वो क्या है, शस्त्र ही होता है। तो ये सही होना था, ये मेरा नॉलेज कहता है और मैंने जो भी बुक्स पढ़े हैं। लेकिन व्यापम कहता है कि ये गलत था, सही वाला ये था। मैं इसको सही मानने के लिए तैयार हूँ, ये सही है, लेकिन ये भी अपने आप में सही है, ठीक है। एक क्वेश्चन केवल इसी पर बेस्ड पूछा गया कि बंदूक एक बहुत ही उपयोगी शस्त्र है, अस्त्र है, उस वाले केस में अस्त्र वाले को क्या लिया गया, राइट आंसर लिया गया है। तो अस्त्र ना आकर यहाँ शस्त्र आना चाहिए जो सही है। अब इसको मैंने बता दिया है, अगर ये प्रश्न फिर से आए आप मार सकते हो, आपका पत्र मिला, धन्यवाद, इसी को आंसर लेकर आना, क्योंकि पिछले एग्जाम में इसी को आंसर लिया गया है। और वापस अगर चेंज कर देता है, उसका मूड खराब होता है, व्यापम उसको विलोपित कर देता है, तो विलोपित हुआ तो आपका आंसर गलत है तो भी फायदा, सही था तो आपको घाटा, यही चीज होना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 22 देखते हैं, कर का अनेकार्थी शब्द क्या है? कर का अनेकार्थी, कर को किस रूप में जानते हो भैया आप? किस किस प्रकार के कर देते हो? या टैक्स, नल का देते हो कर, भूमि का देते हो कर, टोल का देते हो कर, और क्या देते हो? जो भी सामान खरीदते हो उसका क्या देते हो? कर। तो कर क्या अपने आप में टैक्स है, टैक्स है मतलब प्रतिशुल्क है, शुल्क लिया जा रहा है, तो टैक्स वाला ऑप्शन देख लो, इसमें दिख रहा था ऑप्शन डी में, सीधा यही आंसर ले लो। अब इसके द्वारा बाकी चीजों को याद कर लो, हाथी के सूंड को भी बोला जाता है और किरण को भी बोला जाता है, क्या? कर। तो किरण को भी कर बोलेंगे और हाथी के सूंड को भी क्या बोलेंगे? कर बोलेंगे। बच गया जलज कमल सरोज, ये सब कमल का ही है। बादल जलद मेघ, ये सब बादल के ही है। पक्षी अंडा ब्राह्मण, ये अलग अलग है। तेईसवा, किसमें विशेषण है? लाल घोड़ा, रामायण, आप, यह, वह। सीधी सी रूप से दिख रही है। विशेषण क्या होता है? संज्ञा सर्वनाम की विशेषता बताने वाला। यह और वह, आप, ये तो सर्वनाम है सीधे सीधे। यह यह कि वह, वह आ, क्या बोलना चाहिए कि वह सर्वनाम के रूप में दिख सकता था, लेकिन यहाँ पर लाल घोड़ा उपयुक्त रूप से दिख रहा है कि घोड़े की विशेषता लाल के रूप में बताई जा रही है। ये आंसर हो सकता है कब के केस में, क्योंकि सर्वनाम की भी तो विशेषता बताता है, तो हो सकता है कि दूसरा सर्वनाम किसी सर्वनाम की विशेषता बताए। वह यह पुस्तक लेकर आया, मैं एक सेंटेंस बोल रहा हूं, वह यह पुस्तक लेकर आया, वह क्या उस व्यक्ति के बारे में मैंने बोला, यह पुस्तक, पुस्तक क्या था मेरा, किसी भी प्रकार का क्या था मेरा सर्वनाम, सॉरी संज्ञा थी। अब उसके बारे में मैंने क्या बोल दिया कि यह पुस्तक, तो वहां पर यह हो सकता था, लेकिन ये सेंटेंस कंप्लीट भी नहीं है, केवल यह और वह के रूप में पूछ रहे हैं, इसलिए लाल घोड़ा वाला ज्यादा उपयुक्त है, तो ये आपका राइट आंसर होगा। अब इसी में एक चीज मैं पूछता हूं, आप लोग कमेंट करके बताना कि रामायण, ये जो रामायण शब्द है ये क्या है? व्यक्तिवाचक है, जातिवाचक है, किस प्रकार का ये सर सॉरी संज्ञा है, किस प्रकार की ये संज्ञा है रामायण, ये मुझे कमेंट करके बताना। क्वेश्चन नंबर 24, जातिवाचक संज्ञा का उदाहरण क्या है? जातिवाचक संज्ञा का गंगा, शीतलता, मनुष्य, गुच्छा। तो जातिवाचक क्या होती है? किसी एक जाति के बारे में बताती है जो उस जाति विशेष का प्रतिनिधित्व कर रहा हो। जैसे मैं मनुष्य बोलूं तो मनुष्य क्या है? मनुष्य की एक जाति होती है। पशु बोलूं तो पशु की जाति होती है, उन जातियों के अंतर्गत भी अलग अलग पशु आते हैं। जैसे मैं घोड़ा बोल दूं तो घोड़ा उस पर्टिकुलर घोड़े की जाति को प्रेजेंट करेगा, मछली बोलूं तो उस पर्टिकुलर मछली की जाति को प्रेजेंट करेगा, शेर बोलूं तो उस पर्टिकुलर शेर की जाति को प्रेजेंट करेगा, ठीक है। तो वहां पर भी वो अलग अलग हो जाते हैं जो जाति को बताएंगे। अब यहाँ पर नदी, नदी बोलूं तो पूरे पूरे जाति को बताएगा, नदी की जाति को, हर प्रकार की नदी को, चाहे वो पतली हो, सूखी हो, गंदी हो, अच्छी हो।
गंगा बोल दूं तो ये क्या हो जाएगा, मेरा व्यक्तिवाचक हो जाएगा। गंगा नदी, यमुना नदी, रावी नदी, ये मेरा क्या है, व्यक्तिवाचक है, क्योंकि यहां पर नाम आ जा रहा है, तो ये तो नहीं हो सकता। शीतलता, शीतलता क्या है भैया, भाव है, गुण है। शीतल है कि नहीं है, गर्म है कि नहीं है, क्या है, भाव है, भावना से बताते हो तो भाववाचक हो गया। मनुष्य, अभी मैंने बोला मनुष्य की जाति होती तो मेरा राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन सी। बचा गुच्छा, गुच्छा क्या है, गुच्छा, ढेर, आ, क्या बोलने चाहिए कि बंडल, ये सब मेरे समूहवाचक के अंतर्गत आते हैं, समूहवाचक संज्ञा के अंतर्गत आते हैं। पांच प्रकार की संज्ञाएं होती, मैंने बताया था कौन कौन सी होती है। सबसे पहला होता है आपका व्यक्तिवाचक, दूसरा होता है जातिवाचक, तीसरा होता है समूहवाचक, भाववाचक, पदार्थवाचक। तो मैंने समझाया था कि पहले व्यक्ति होते हैं, व्यक्तियों की क्या बनती है, जाति बनती है, जातियों से वो किसका निर्माण करते हैं, समूह का। समूह में आने के बाद क्या होती है, भावनात्मक रूप से वो जुड़ जाते हैं तो भाव आता है। और भाव आने के बाद दो तरीके के पदार्थ आते हैं। अगर आप क्या बोलना चाहिए कि शराबी नहीं है, शराबी ना कहते हुए अगर आप ड्रिंक का सेवन नहीं करते हैं, शराब का सेवन नहीं करते तो नॉर्मल खाने पीने की चीजें आएंगी, और अगर उसका सेवन करते हैं तो पदार्थ के रूप में वो आएगा। तो इस प्रकार से आप याद रख सकते हैं पांचों को। क्वेश्चन नंबर 25, हिंदी वर्णमाला में स्वरों की कुल संख्या कितनी है, स्वर की संख्या कितनी है। ये थोड़ा सा क्या रहता है, हमेशा व्यापम के द्वारा थोड़ा थोड़ा अटपटा लिया जाता है, कभी 10 ले लेता है, कभी 11 ले लेता है, कभी 13 ले लेता है। प्रीफर हमेशा आपको 11 को करना है, कभी भी 11 को करना है। 10 और 13 में आए तो 13 को कर लेना, ज्यादा को तवज्जो दे देना, लेकिन 11 होता है एक्चुअली में, जब से री को हिंदी मानक साहित्य अकादमी के द्वारा जोड़ लिया गया है, जो भारत की मानक साहित्य अकादमी है उसके द्वारा जोड़ लिया गया है, तो टोटल 11 प्रकार के हमारे स्वर वर्ण होते हैं, अ आ इ ई उ ऊ ऋ ए ऐ ओ औ तक। अम और आह को हम लोग स्वर में नहीं देते हैं, वो क्या आते हैं, स्वर और अयोगवाह होते हैं, जो कि स्वर और व्यंजन के बीच में आते हैं। तो 11 आपका राइट आंसर हो जाएगा। और ये जितने भी स्वर होते हैं सभी के सभी घोष होते हैं, घोष या सघोष बोलो, ठीक है, घोष या सघोष होते हैं। अगला देखते हैं, सबसे पहले गिना जाने वाला, सबसे पहले गिना जाने वाला क्या होगा, प्रथम, आरंभ, अग्रज और अग्रगण्य। तो सबसे पहले जिसको गिना जाता है उसको बोलते हैं हम लोग अग्रगण्य। सामने गण्य मतलब गिनना, अग्रगण्य मतलब पहले गिना जाने वाला, तो अग्रगण्य आपका राइट आंसर हो जाएगा। अग्रज क्या होता है, तो अग्रज होता है जो पहले पैदा हुआ हो या पहले जिसने जन्म लिया हो, वो अग्रज हो जाता है। आरंभ किसी भी चीज को शुरू से चालू करना आरंभ कहलाता है। प्रथम रैंकिंग में जो पहले है प्रथम।
लिखित का सही विलोम है, लिखित का सही विलोम क्या है? पठित, मौखिक, अपठित और मुद्रित। तो लिखित का होता है, लास्ट क्लास में भी क्वेश्चन हम लोगों ने किया था, लिखित का होता है मौखिक। मैंने बताया था बचपने में हम लोग दो एग्जाम देते थे, एक लिखित और एक मौखिक, जिसको रिटर्न और ओरल के नाम से जानते थे। तो ये लिखित और मौखिक एक दूसरे का अपोजिट होता है, पठित और अपठित एक दूसरे का होता है। क्लियर। अगला क्वेश्चन 28, उत्पत्ति के अनुसार शब्द के कितने प्रकार हैं? उत्पत्ति के अनुसार, तो ये तीन आपको अलग अलग शब्द जानने हैं, शब्द के प्रकार जानने हैं। उत्पत्ति बोला जा रहा है तब क्या आएगा, रचना या बनावट बोला जा रहा है तब क्या आएगा, अर्थ पूछा जाए तब क्या आएगा। तो जब भी उत्पत्ति बोला जाता है ना, तो उत्पत्ति के आधार पर हम लोग चार प्रकार के लेते हैं। कितने प्रकार के लेते हैं? चार प्रकार के लेते हैं। चार प्रकार के कौन कौन से भाई? तत्सम शब्द पढ़ते हो आप लोग? हाँ। तद्भव पढ़ते हो? हाँ। देशज पढ़ते हैं और एक विदेशज पढ़ते हैं। तत्सम, तद्भव, देशज और विदेशज, ठीक है, ये आपको पढ़ना होता है। ये सब उत्पत्ति के आधार पर। रचना के आधार पर अगर इसी को पूछ दे तो रचना के आधार पर आपको टोटल तीन प्रकार के पढ़ने होते हैं। क्या क्या? योग, सॉरी योग रूढ़, पहले तो रूढ़ आता है, फिर योग रूढ़ आता है, फिर यौगिक आता है। ये तीन प्रकार के आपको पढ़ने होते हैं। अगर वहीं पर अर्थ की दृष्टि से पूछा जाए तो आठ प्रकार के होते हैं। कौन कौन से? संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया विशेषण, क्रिया, और उसके बाद क्या आएंगे? संबंध, विस्मय और संकेत। संबंध, विस्मय, सॉरी संबंध, समुच्चय और विस्मय आदि। तो ये टोटल आठ प्रकार के होते हैं। कौन कौन से? संज्ञा, सर्वनाम, लिख ही देता हूं, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, क्रिया विशेषण, संबंध, समुच्चय, यहाँ सब में बोधक लगेगा, समुच्चय बोधक लिख लेना। और क्या होता है, एक मैंने बोला विस्मय आदि। तो ये आठ प्रकार के आपके किसमें होंगे? अर्थ की दृष्टि से तीन प्रकार के, रचना की दृष्टि से या उसी को बनावट के आधार पर या उसी को व्युत्पत्ति के आधार पर, लेकिन उत्पत्ति बोले तो चार, तत्सम, तद्भव, देशज और विदेशज। तत्सम जो संस्कृत के हूबहू शब्द लिए जाते हैं, तद्भव जो उसके थोड़े से परिवर्तित रूप रहते हैं, देशज जो डेली आप बोलचाल की भाषा में क्षेत्र विशेष में बोला जाता है, और विदेशज जो बाहर से लिए गए हैं। अगले क्वेश्चन है, निम्नांकित में देशज शब्द कौन सा है? अच्छा, इसी में पूछ लिया अनार, दोना, भंवरा और गिरगिट में कौन है? तो गिरगिट ये शब्द आप क्या बोलचाल देशज के रूप में यूज करते हो गिरगिट को, ठीक है।
बाकी भौरा हो गया, ये भौरा जो मात्रा वाला होता तो ये किसमें हो जाता आपका? तत्सम हो जाता, नॉर्मल में तद्भव है। अनार जो शब्द होता है वो किसमें होता है? फारसी में होता है। अनार को लिख लेना, फारसी को फंसने से मैं याद करा रहा था, चश्मा फंसता है, अनार, कोई सरदार है मान लो, याद कर लो, यहीं पर याद कर लो, एक सरदार जी हैं समझना, उसका क्या है, चश्मे का दुकान है, चश्मा दुकान है। वो डेली क्या कहला खाता है? अनार खाता है। उसने शादी की किससे? मीन जैसी लड़की से, मीन जैसी लड़की से उसने शादी की। मीन मतलब मछली की तरह, जलपरी, ठीक है। उसने उससे शादी कर ली। शादी करके क्या हो गया, बेचारा फंस गया, ठीक। फिर शादी करने के बाद क्या किया उसने? कुश्ती किया, बाग में गया, वहां क्या देखेगा? खरगोश देखेगा। क्या देखेगा वहां जाकर? खरगोश देखेगा। तो ये सारे आपके फारसी के अंतर्गत आने वाले शब्द होते हैं, तो इसको यहीं पर लिख लेना, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तीस, पदार्थ की यथार्थ अथवा कल्पित ध्वनि को ध्यान में रखकर जो शब्द बनाए जाते हैं वो क्या कहलाते हैं? तो कल्पित ध्वनि के आधार पर, कल्पित मतलब आप उसको सुन रहे हो और उसके अनुसार शब्द बना रहे हो, तो सुनने के आधार पर जो शब्द बनाते हैं मतलब क्या कर रहे हैं, उसका अनुकरण कर रहे हैं। तो जब अनुकरण करेंगे तो वो शब्द क्या कहलाएंगे? अनुकरणवाचक शब्द कहलाएंगे, ठीक है। तो ऑप्शन सी आपका करेक्ट हो जाएगा। तो जो कल्पित ध्वनि को ध्यान में रखकर बनाए जाते हैं अनुकरणवाचक कहलाते हैं। अगला क्वेश्चन, डबल रोटी कौन सा शब्द है? तो डबल रोटी में क्या है? विदेशी शब्द, शंकर शब्द, देशज शब्द, विलोम शब्द। तो डबल रोटी, तो डबल रोटी दो भाग में टूट रही है, एक रोटी सामान्य हमारी हिंदी की और डबल इंग्लिश की। तो जब भी दो अलग अलग भाषा के शब्दों को मिलाकर किसी नए शब्द को बनाया जाता है तो उसको हम लोग संकर शब्द कहते हैं। क्या कहते हैं? संकर शब्द। विलोम शब्द क्या होता है? एक दूसरे का विलोम बताते हैं। देशज जो चालू भारतीय क्षेत्रों में बोला जाता है, विदेशी जो बाहर से लिए गए हैं, बाहर से लिए जाने वाले हर प्रकार की भाषाओं के शब्द विदेशी शब्द में आएंगे। बत्तीसवां, अनेकार्थी शब्द पतंग का अर्थ नहीं है। तो पतंग का अर्थ क्या क्या होता है? सूर्य होता है, नौका होता है, शलभ होता है। ये तीन क्या होते हैं इसके अर्थ होते हैं। तो सूर्य तो होता है, शलभ होता है, नौका होता है, पत्ता नहीं होता। पत्ते की क्या होगी भैया? पत्ता वृक्ष की पत्तियां होती हैं, वो पतंग में नहीं आती है। क्लियर? अगला क्वेश्चन देखते हैं। मैं खाना खा चुका हूं तब वह आया, यह वाक्य क्या है? सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य, मिश्र वाक्य, संक्षिप्त वाक्य। मैं खाना खा चुका तब वह आया, तो मैं खाना खा चुका तब वह आता है, इसका क्या सेंस बनता है कि ये किस प्रकार का वाक्य है? तो ये मिश्र वाक्य के अंतर्गत आएगा आपके।
क्योंकि मैं खाना खा चुका था तब वह आया। तो दो वाक्यों को ये जोड़कर बनाया जा रहा है, दो वाक्यों को जोड़कर संयुक्त में भी बनाया जाता है, लेकिन इसमें किसी प्रकार का क्या आता है, योजक चिन्ह नहीं आता। इसमें योजक चिन्ह है, योजक चिन्ह मतलब यह योजक शब्द है, जैसे तब, जब, अब, कब, इस प्रकार के। तो ये मिश्र वाक्य अंतर्गत आता है। सरल वाक्य जो सीधा सीधा बोले जाएगा, मेरा नाम आकाश है, ये सीधा वाक्य सरल वाक्य हो गया। संयुक्त वाक्य, मेरा नाम आकाश है, मैं भिलाई तीन में रहता हूँ, ये अगर हो गया तो संयुक्त वाक्य हो गया, दो वाक्य आपस में जुड़ गए। मिश्र वाक्य तब जब, इस प्रकार से जो सो के नाम से जोड़ा जाए, जो सो के नाम से संयुक्त जोड़ा जाता है, ये तब जब से जोड़ा जाता है। क्लियर? या कॉमा वाला लगाकर आपको ही पता चल जाएगा कि क्या है, मिश्र वाक्य है। चौंतीसवां, निम्नलिखित बहुवचन सूचक शब्दों में कौन सा शब्द अशुद्ध शब्द है? अशुद्ध शब्द कौन कौन से है? ऑप्शन देखो, गौए, रानियां, बाप दादे, बहिने। तो बहन का बहिने होता है, सही है। बाप दादे होता है, सही है। रानियां, रानी का रानियां होती है, सही। गौए नहीं होता, गायें होती है, ठीक है। क्या होती है? गायें होती है, गाय का गायें होती है, तो ये गलत था। पैंतीसवां, एक वचन बहुवचन का गलत जोड़ा कौन सा युग्म है? शाला का सालाएं, बुढ़िया का बुढ़िया, राजा का राजाएं, रानी का रानियां। अभी मैंने बोला रानी का रानियां होता है तो ये तो सही था, मुझे कौन सा युग्म गलत है पूछा है तो ये तो सही है, राजा का राजाएं होता है, राजाएं या राजाओं। अब ये राजाएं और राजाओं में डिफरेंस कहाँ जाता है? जब विभक्ति रहित बोला जाए और विभक्ति सहित बोला जाए तब राजाएं का राजाओं हो जाता है। तो विभक्ति सहित में आपके राजाओं आ जाता है, विभक्ति रहित में राजाएं रहेगा। बुढ़िया का बुढ़िया बुढ़िया हो जाता है, जैसे चिड़िया का चिड़िया हो जाता है वैसे बुढ़िया का बुढ़िया हो जाता है। साला का सालाएं, ठीक है, साला का आपका सलाएं, तो ये, ये सही था, ये गलत हो गया यार, राजाओं होना चाहिए, राजाएं नहीं होता, राजाओं ये गलत है, ये विभक्ति रहित सहित में भी गलत है, ये राजाओं ही होना चाहिए। तो ये हमारा गलत था, तो हमारे हमको गलत पूछा गया था। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, राजा का राजाएं, राजा का राजाओं होता है, ठीक है, ये याद रखना। विजयदशमी, विजयदशमी संज्ञा का शब्द भेद कौन सा है भैया? विजयदशमी संज्ञा शब्द, तो विजयदशमी क्या है? नाम के ऊपर है विजयदशमी, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा? व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, समूहवाचक, भाववाचक, तो ये व्यक्तिवाचक के अंतर्गत आता है विजयदशमी का दिन, ठीक है। केवल दशमी भी तो बोल सकते थे, नाम क्या दे दिए विजयदशमी स्पेशली, तो क्या हो गया? व्यक्तिवाचक हो गया वो। जंगल की आग के लिए एक शब्द। अब ये सारी जो टॉपिक लाइन से आ रहे हैं, जैसे कि लिंग हो गया, बहुवचन एक वचन हो गए, अनेक शब्दों में एक शब्द हो गया, पर्यायवाची हो गया, तो पर्यायवाची तो मैं रिलेट कर सकता हूँ, विलोम शब्द में थोड़ा बहुत रिलेट करा सकता हूँ। कुछ चीजें जो होती हैं वो आपको डायरेक्ट रटने वाली है, जैसे लिंग हो गया, लिंग में भी बहुत सारी चीजें मैंने बता दिया कौन कौन से क्या क्या लिंग होते हैं।
वचन हो गए, पर्यायवाची की कुछ चीजें हो गई, ठीक है, अनेक शब्दों में एक शब्द हो गए, ये आपको पढ़ पढ़ के याद होगा, ठीक है। मैं ये नहीं कहता कि मैं जितने क्वेश्चंस करा रहा हूं उसी में से हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है कि फंस जाए, लेकिन मैं ये जरूर बोलता हूं कि आपको अगर पांच क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं तो तीन क्वेश्चन यहां से जरूर आएंगे, ये लिख कर ले लो आप, तीन क्वेश्चन यहीं से आएंगे। आप एग्जाम दिलाने के बाद कमेंट करके जरूर बताना कि तीन क्वेश्चन यहाँ से आए थे कि नहीं, ये श्योरिटी है, ठीक। अब उसी में से ये कुछ कुछ टॉपिक है जिसको ज्यादा समझाने का नहीं रहता, सीधा पढ़ो और आंसर लाओ, पढ़ो और आंसर लाओ, याद करो, यही चीज रहती है। तो वैसे ही जंगल की आग के लिए अनल, बड़वानल, दवानल क्या यूज किया जाता है? तो देखो अनल मतलब आग होता है, बड़वानल मतलब ये होता है समुद्र में लगने वाला आग। क्या होता है इसके लिए लिख लो, समुद्र में लगने वाला आग। जो दावानल होता है ये होता है आपका जंगल में लगने वाला आग। और एक और होता है, एक अन्य चीज होता है क्या आपका, जठरानल, जो जिसको बोलते हैं हम लोग पेट में लगने वाली आग। तो पेट में लगने मतलब भूख के कारण जो लगती है आग वो जठरानल कहलाती है, क्योंकि जठर रस बहता है हमारे पेट के अंतर्गत। बड़वा नल, अब इसको ध्यान से पढ़ना, ये बड़वा नल है, ठीक है, कोई गलत प्रोनाउंसिएशन नहीं कर लेना, नहीं तो वर्तनी की त्रुटि आपके साथ भी हो जाएगी। निम्न समूह में एक, अब उसको कैसे याद कर सकते हो, तो समुद्र क्या होता है, बड़ा होता है, तो बड़ा से बड़वा नल याद रख लो। निम्न समूह में से एक शब्द पर्यायवाची नहीं है, जलद, नीरज, अंबुज, जलज। तीन ठोक में मुझे ज ज ज दिख रहे थे, जाहिर सी बात है जन्म लेने वाले के लिए बात कर रहे हैं या देने वाले के लिए। तो भैया ये क्या है, नीरज जो पानी में जन्मा हो, जलज पानी में जन्मा हो, अंबुज पानी में जन्मा हो, मतलब कमल के बारे में बात कर रहे हैं। जलद आपके बादल या मेघ के बारे में बात कर रहे हैं। तो कौन सा नहीं था, तो ऑप्शन ए नहीं था। कौन सा वर्ण मूर्धन्य है? मूर्धन्य मतलब मूर्धा से बोला जाएगा, ठीक है, जैसे कि कंठव्य होता है, तालव्य होता है, मूर्धन्य होता है, दव्य होता है और ओष्ठ्य होता है। तो जो मूर्धा से बोला जाता है, जो ऊपर का हमारा सामने वाला पोर्शन होता है ना, दांत से पहले और तालु के पास वाला, वहां पर देखो, जैसे मैं बोलूंगा अगर प फ, तो मेरे होठ जुड़ते हैं, तो हम लोग उसको ओष्ठ बोलते हैं। ट ठ बोलूं, ट ठ ड ढ, तो जस्ट आपके दांत से पहले वाले भाग पर टच होता है, तो आपका ढ क्या हो जाएगा, मूर्धन्य हो जाएगा, ट ठ ड ढ ण। वैसे क ख ग घ अंगा कंठ वाला था, च छ ज झ इया तालु वाले थे, तालव्य बोलते हैं इसको। ये क्या मैंने बताया, मूर्धन्य। प फ ब भ म ओष्ठ्य, और दंत वाले क्या थे भैया, त थ द ध ना।
अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। पुल्लिंग परिवर्तन का सही विकल्प होगा। पुल्लिंग परिवर्तन किसमें हुआ है? रानी का राजा, तो रानी पुल्लिंग थोड़ी नहीं तो उल्टा हुआ, स्त्रीलिंग का पुल्लिंग बना है। कवियत्री का कवि, ये भी उल्टा बना है। ठाकुरा का ठाकुराइन नहीं होता भैया, ठाकुर का ठाकुराइन होता है, ठीक है। तो पुल्लिंग परिवर्तन का सही विकल्प, तो पुल्लिंग परिवर्तन रानी का राजा, कवित्री का कवि, ठाकुर का ठाकुराइन, साम्राज्ञी का सम्राट। तो इसमें से आप देख पा रहे होंगे कि ये जो कवित्री का कवि होता है, ये क्या होना चाहिए हमारा, स्त्रीलिंग से पुल्लिंग, ठीक है। पुल्लिंग से स्त्रीलिंग जाएंगे तो किसमें होता है वो आपका, ठाकुर से ठाकुराइन में होता है। किसमें होता है ये? ठाकुर से ठाकुराइन, तो ये हटाना पड़ेगा आपको। ठाकुर का क्या होगा? ठाकुराइन। साम्राज्ञी का सम्राट, ये सही है। कवित्री का कवि, ये भी सही है। रानी का राजा, ये भी सही है। लेकिन पुल्लिंग परिवर्तन का सही विकल्प, मतलब पुल्लिंग से आपको किस में जाना है? स्त्रीलिंग में जाना है। तो ठाकुर से ठाकुराइन में ही है, तो ये आ का मात्रा आपको हटाना है। बस यहाँ पर मात्रा का ही गलत टाइप हो गया, बाकी ठाकुर का ही ठाकुराइन होता है। बाकी साम्राज्ञी, सम्राट, कवित्री, कवि, रानी, राजा, ये स्त्रीलिंग से पुल्लिंग में गए हुए हैं, ठीक है। और क्या पूछा गया था आपको, सही विकल्प कौन सा होगा? तो ऑप्शन सी होगा। क्वेश्चन नंबर अगला, ढोल के भीतर पोल लोकोक्ति का क्या अर्थ होगा? केवल बाहरी दिखावा, राज खोलना, वास्तविक दिखावा या प्रतिज्ञा करना। एक बात बताओ, ढोल के भीतर पोल, तो ढोल के भीतर पोल का मतलब क्या है? ढोल बाहर से कड़ा दिख रहा है, अंदर से क्या है? खोखला है। तो अंदर से खोखले होने का मतलब क्या है भाई, कि आप केवल बाहरी दिखावा कर रहे हो। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। बाहरी दिखावा मतलब ढोल ऊपर से अच्छा दिख रहा है लेकिन अंदर से कैसा है? खाली है। तो ये क्या हो गया? बाहरी दिखावा हो गया। मतलब एक मनुष्य बाहर से तो अच्छा महसूस कर रहा है, अच्छा दिखा रहा है, अच्छा कि वो हंस खेल रहा है, लेकिन अंदर से वो हो सकता है कि टूटा हुआ हो। परीक्षार्थियों ने प्रश्न को अच्छे से हल किए होंगे में भूतकाल है। तो काल के बारे में समझ लेते हैं। अब जब काल वाला टॉपिक आ गया तो, तो काल कितने होते हैं भैया? तीन प्रकार के होते हैं। कौन कौन से होते हैं? एक होता है भूतकाल, एक होता है वर्तमान काल और एक होता है भविष्य काल। अब एक चीज समझते चलना, भविष्य के बारे में पहले बता देता हूं, ये तीन ही प्रकार के होते हैं, ये पांच प्रकार के होते हैं। विशेष करना कहीं कहीं पर आपको छठवां प्रकार भी सुनने को देखने के लिए मिलेगा, मैं नहीं बोल रहा हूं कि नहीं होता, लेकिन विशेषकर पांच प्रकार के, भूत वाले होते हैं छह प्रकार के। अब ये छह प्रकार क्या क्या है समझते चलना।
पहला सामान्य होगा, ये भी सामान्य होता है और ये भी सामान्य होता है। सामान्य भूतकाल होता है मतलब सामान्य रूप से आपको बताया जाएगा, कुछ भी चीज बोला जाएगा, ठीक है, कि वह आया, वह आया या आए थे, इस प्रकार का जो भी। उसके बाद क्या है, सामान्य के बाद होता है आपका आसन्न भूतकाल। आसन्न मतलब तुरंत तुरंत हुआ रहा होगा, तुरंत तुरंत हुआ हुआ चीज को हम लोग आसन्न में बोलते हैं। जैसे मैं अभी पानी पिया तो मैं तुरंत ही पिया था कुछ मिनट पहले, तो वो आसन्न भूत में आएगा। तो सामान्य हो गया, आसन्न हो गया। उसके बाद होता है एक होता है अपूर्ण, मतलब काम चल रहा है अभी पूर्ण नहीं हुआ है। एक होता है पूर्ण, मतलब काम हो चुका है, तो हो चुका है आगे मतलब पूर्ण हो गया। चल रहा है तो रहा था आगे तो अपूर्ण हो गया, ठीक है। उसके बाद होता है आपका एक संदिग्ध और एक होता है हेतु हेतु मद। हेतु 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 वाला क्या होता है कि कुछ क्रियाएं होंगी उसका फल दूसरे क्रिया पर पड़ेगा। जैसे मैं बोलता कि तुम अगर आते तो मैं तुम्हारे साथ जाता, मतलब तुम अगर आए होते तो मैं जाया रहता तुम्हारे साथ में, तुम नहीं आए तो कैसे जाता। तो वो हेतु हेतु मद में आता कि एक क्रिया दूसरी क्रिया पर डिपेंडेंट रहेगी, ठीक है। वर्तमान में सामान्य वर्तमान तो होगा। एक होता है आपका जैसे यहाँ आसन्न होता है, यहाँ पर होता है तात्कालिक। एक होता है पूर्ण, एक होता है संदिग्ध और एक होता है संभाव्य। संदिग्ध और क्या होता है, एक आपका संभाव्य होता है। क्लियर। अगला जो था उसमें सामान्य होता है और एक क्या होता है आपका संभाव्य होता है और एक क्या होता है आपका हेतु हेतु मद। अब ये जो हेतु हेतु मद है ना, वो कभी-कभी वर्तमान में भी लिया जाता है कि वर्तमान की कुछ ऐसी घटनाएं जो वर्तमान की ही दूसरी घटनाओं पर डिपेंडेंट हो, तब वो हेतु हेतु मद में होता है, तब उसको छह ले लिया जाता है, अदरवाइज ये पांच ही है, ठीक। तो ये याद रखना, वर्तमान में संदिग्ध और सामान्य संभाव्य दोनों होता है। भूत में कभी भी संभाव्य नहीं होगा, क्योंकि भूत में संभावना की गुंजाइश ही नहीं है, जो भी चीज़ संदिग्ध ही होगी। भविष्य में संभावना की गुंजाइश है तो यहाँ भविष्य में संभावना आएगी, और वर्तमान में दोनों की गुंजाइश है कि संदिग्ध भी हो सकता है संभाव्य, तो इसमें दोनों आते हैं। प्रश्न में पूछा गया था कि अच्छे से हल किए होंगे, अच्छे से किए हल किए होंगे, होंगे मतलब क्या, संभावना बताई जा रही है, संदिग्ध सॉरी संभावना बोलता हूँ, संदिग्ध के बारे में बात करें कि ये होंगे, कंफर्म नहीं है कि हुआ है कि नहीं हुआ है, तो ये क्या संदिग्ध भूतकाल के अंतर्गत आ जाता है आपका आंसर, ठीक है। तो इसके आंसर में क्या लोगे, ऑप्शन नंबर सी लेते हैं हम लोग, संदिग्ध भूतकाल। तो हुआ होगा, होने वाला होगा, ये सब जो रहते हैं इसमें आते हैं। Option number 43, sorry question number 43, देशज शब्द है दमड़ी, गाड़ी, चश्मा, किताब। सीधा सीधा देशज शब्द के बारे में बोल रहे हैं ना, तो ये हमारा जो दमड़ी आंसर ऑप्शन होता है वो राइट होता है। गाड़ी ये हिंदी के शब्द होते हैं। चश्मा, चश्मा जो लोगे ना, चश्मा जो लोगे, चश्मा अभी तो बताया था फारसी में होता है। किताब जो होता है ना वो अरबी का शब्द होता है, किताब जो होता है वो अरबी का शब्द होता है। अमीर लोग ही किताब पढ़ेंगे, उसी की औकात होती है, वही वकल रख सकता है, वही वकालत कर सकता है, उन्हीं लोग अखबार भी पढ़ते हैं। और क्या हो सकता है अरबी में, ये सब बताया, औरत हो सकता है, आदमी हो सकता है, औलाद हो सकता है। किस्मत उन्हीं लोग की अच्छी होती है, अमीर लोगों की, तो ये सब अरबी के अंतर्गत आता है। किताब भी उन्हीं लोग पढ़ते हैं इस टाइप का, ठीक है। गाड़ी भी देशज में आता है कभी कभी, लेकिन हिंदी में इसको प्रयोग किया जा सकता है, इसलिए उसको दमड़ी राइट आंसर होता है, ज़्यादा राइट हो सकता है। दमड़ी की जगह कुछ और देता है और गाड़ी ऑप्शन में रहता है तो गाड़ी आप आंसर ले सकते हो। क्वेश्चन नंबर 44, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो दिए गए विकल्प के लिए उचित विकल्प हो। इनमें से कौन सा शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है? देखो, अशुद्धिया, अशुद्धियां, अशुद्धिया, अशुद्धि होता है शक्कर का शाह, तो सरयुता के शाह वाले तो पहले ही हट गए। होता है इसमें चंद्रबिंदु, तो अशुद्धियां ही आपका राइट आंसर हो जाएगा, छोटी ऊ की मात्रा और छोटी ई की मात्रा, अशुद्धियां, ये राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन, दोष हर्ता में प्रत्यय है, तो दोष हर्ता में हर्ता ही लास्ट में दिख रहा था, हर्ता डायरेक्ट आपका आंसर हो जाएगा, ज्यादा इसमें कुछ देखने वाली चीज नहीं थी। कौन सा द्रव स्त्रीलिंग में होता है? तो स्त्रीलिंग में पीने की जो चीजें होती हैं वो पुल्लिंग में भी आती हैं, अधिकतर पुल्लिंग में ही आती हैं। कुछ जो हैं वो आपके किस में आएंगी, जो पदार्थ हम लोग पढ़ते थे द्रव्य वाले पदार्थ हैं वो सारे पुल्लिंग होते हैं। विशेषकर स्त्रीलिंग वाले कौन कौन से, तो समझना, चाय होता है, चाय कौन बनाती है, स्त्रियां ज्यादातर बनाती है, कभी भी घर जाओ किसी के तो कॉफी ही बनाती है वो। लस्सी भी कौन बनाएंगी, स्त्रियां ही बनाएंगी। बचा हुआ चीज अब इसको क्या करते जाना, आज के परिवेश के अकॉर्डिंग ढाल लेना। शराब मैं बोलूंगा नहीं, आप समझ जाओ। शराब के बाद आप क्या याद करोगे, स्याही, ये विशेषकर, और एक है चटनी। चटनियां कौन बनाती हैं, चाहे वो अपने घर में लोगों का हो या फिर खाने के रूप में चटनी हो, बनाती कौन है, स्त्रियां। तो स्त्रीलिंग हो गए चाय, कॉफी, लस्सी और चटनी। दो चीज अपवाद है, एक स्याही और शराब। चाहे भी रिलेट कर सकती है, लड़कियां ज्यादा पढ़ती हैं तो स्याही आ जाएगा, शराब थोड़ा सा ऑड इवन केस है। तो आपको ये जो सारे के सारे क्या हैं, द्रववाचक जो चीजें हैं उनको याद रखना है कि ये स्त्रीलिंग में आते हैं। अब पानी आएगा क्या नहीं आएगा, रस आएगा क्या नहीं आएगा, जल आएगा क्या नहीं, तो आपका ऑप्शन कॉफी राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, चाय कॉफी। संदिग्ध वर्तमान काल क्या है भाई? संदिग्ध वर्तमान काल अब पांच प्रकार पढ़ रहे थे, तो संदिग्ध क्या होगा? संदिग्ध मतलब हुआ है कि नहीं हुआ है। संभाव्य अलग है कि शायद वो आया हो, लगता है कि वो काम हुआ हो, हो हो वाले जो शब्द आएंगे ना आखिरी में, वो सब संभाव्य वर्तमान में आ जाएंगे, सीधी सी बात। संदिग्ध में मतलब होगा, होगी, इस टाइप का। तो सीता खेल रही होगी, यही दिख रहा है भैया संदिग्ध। मोटर चल रही है, चल रही है मतलब तत्कालिक रूप से चल रहा है, तत्काल में आता है, तत्कालिक आता है।
वे आए हैं, वे आए हैं बताया जा रहा सामान्य रूप से, सामान्य में आ जाएगा। बालक खा रहा है, बालक खा रहा है मतलब अभी किसमें है वो? तात्कालिक रूप में है। तो सीधा आपका राइट आंसर क्या हो जाता है? सीता खेल रही होगी। अच्छा ये मैंने सामान्य बोला कि ये पूर्ण में आएगा, सही बोले, पूर्ण में आएगा। कैसे पूर्ण में आएगा कि वे आए हैं, वे आए हैं मतलब मैं किसी को अगर बता रहा हूँ वे आए हैं, जैसे मेरा दोस्त आया है, मैं कैसे बताऊंगा? जब वो पहुंच चुका होगा तभी बताऊंगा। अगर वो सामान्य में होता तो वो आ रहा है, सॉरी आ रहा है नहीं, मतलब वो आता है या वो जाता है, वो खाता है, ये ता है, ती है, ते है वाला लग जाएगा तो सामान्य में हो जाएगा। आए हैं, ए है, ऊ है, चुके हैं, आए हैं मतलब वो आ चुके हैं, चुका है वाला संदर्भ आएगा मतलब वो क्या है? पूर्णकाल, पूर्ण वर्तमान काल, तो पूर्ण था, सामान्य नहीं था। क्वेश्चन नंबर 48, धर्म विमुख में कौन सा समास है? अव्ययी भाव, कर्मधारय, तत्पुरुष, द्वंद्व। तो मैंने कर्मधारय आपको बताया था, तत्पुरुष बताया था, बहुब्रीहि बताया था और द्वंद्व बताया था। नया जो आया अव्ययी समास और एक छूट जाएगा वो मैं बता देता हूं। अव्ययी भाव समास क्या होगा? ऐसे समास जिसमें अव्यय मौजूद हो, शुरुआत शब्द ही क्या अव्यय से चालू हो, जैसे कि बे, भर, प्रत्येक, हर एक, और क्या था, आ, यावज, ये सब अव्यय में आ जाएंगे। तो उनसे शुरू आने वाले जितने आपको शब्द दिखेंगे सब अव्ययी में आ जाते हैं, जैसे आजन्म, आमरण, बेपनाह, बेवफा, ठीक है, ये सारी चीजें। देखते हैं अब धर्म विमुख में क्या आएगा भैया। धर्म विमुख मतलब धर्म से विमुख, अगर मैं उसको तोड़कर बोलना चाहूं तो धर्म विमुख मतलब धर्म से हटा हुआ आदमी, तो धर्म से विमुख, तो से आया, से क्या है मेरे कारक रचना में, तो कारक वाले किसमें आते हैं? तत्पुरुष समास। अब ये कौन सा कारक है ये समझाना है आपको, मैं दोनों से वाली चीजों को बता दूं। जैसे कर्ता, जैसे कर्म होता है, कर्म तत्पुरुष होता है, करण तत्पुरुष होता है, संप्रदान होता है, ठीक है, उसके बाद अपादान होता है, फिर अधिकरण होता है, फिर संबंध होता है। तो जो करण वाला है वहां पर भी से वाला लगता है और अपादान वाले में भी से होता है। करण वाले में होता है शामिल होने वाला, मतलब जुड़ा हुआ रहेगा उससे, ठीक है, मतलब उसके माध्यम से कोई काम होगा तो उससे लगेगा। लेकिन अपादान वाले में उससे अलग होने के लिए लगता है। अलग होने के लिए जैसे वृक्ष से पत्ते गिरते हैं तो पत्ता गिर रहा है ना, मतलब अलग हो रहा है वृक्ष से, तो अपादान में वहां पर जो से आया है वो अपादान के लिए लगेगा। राम ने रावण को तीर से या धनुष से मारा, तो तीर से मारा बोला तो तीर से मारा तो तीर के द्वारा मारा गया ना, तो वहां करण का आएगा। अब ये देखना धर्म से विमुख, अब धर्म से विमुख यहाँ पर दूर होने वाला बता रहा है कि धर्म के द्वारा बता रहा है। अब ये समझकर मुझे कमेंट करके बताना कि ये अपादान तत्पुरुष है कि ये करण तत्पुरुष है।
ठीक है, क्वेश्चन नंबर 49, 49 में क्या बोला गया है कि दिए गए विकल्पों में तद्भव रूप को पहचानिए। जब चैत्र रात्रि ऊंट, तद्भव को पहचानना है। चैत्र तो तद्भव होता है, जितने त्र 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 वाला आते हैं ना तत्सम रूप होते हैं। रात्रि त्र आया तत्सम रूप होगा, जब तत्सम रूप है। ऊंट जो होता है ये तद्भव है, तो राइट आंसर आपका यही हो जाएगा। तद्भव कौन हो जाएगा आपका? ऊंट हो जाएगा। इसका तत्सम क्या होता है तो मैं बता देता हूँ, उष्ट्र। उष्ट्र इसका क्या होता है? तत्सम रूप होता है। ठीक है, ऑप्शन आप लोगों को दिख रहा होगा, कुछ लोग कमेंट करते हैं कि इतना बड़ा बोर्ड है ऑप्शन नहीं दिखता। अरे भाई ऑप्शन कैसे नहीं दिखेगा, हो सकता है कि थोड़े से ज्यादा कोने में चले जा रहा हो, इसलिए आपको पूरा आज स्पेस दिया जा रहा है कि आप लोग आराम से देखो, सारे ऑप्शंस देखो। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 50, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है? मंत्री जी ने भाषण बोला, मंत्री जी ने भाषण कहा, मंत्री जी ने भाषण दिया, कौन सा? सीधी सी बात है, भाषण दिया ही हमारा सही होता है। मैं बोलूंगा कि किसी ने भाषण दिया, भाषण बोला थोड़ी नहीं बोलता है, भाषण दिया या भाषण देते हैं। जैसे आप ही लोग, अगर मैं ही ज़्यादा कुछ मोटिवेशन की बात करने लगूं तो कमेंट बॉक्स में क्या कर दोगे, सर ज़्यादा भाषण मत दो, पढ़ाने का काम करो। ठीक है, तो ये कमेंट आ सकते हैं। तो क्या भाषण देने का तो दिया, ठीक है, तो भाषण दिया आपका राइट आंसर है, ऑप्शन सी। अगला है, इनमें से अचल किसका पर्यायवाची शब्द है? इनमें से अचल किसका पर्यायवाची शब्द है? तो अचल का मतलब आप क्या समझते हैं? जैसे मैं इधर से उधर अभी हो रहा हूं, कभी उस ओर जा रहा हूं, कभी इस ओर जा रहा हूं, कभी यहाँ पर पेन से लिख रहा हूं, कभी उसको मिटा रहा हूं, तो मैं क्या कर रहा हूं, चलने की प्रक्रियाएं कर रहा हूं, तो मैं अचल हो पाऊंगा कि नहीं? अचल का मतलब होता है जो, जो एक जगह स्थिर हो, और एक जगह स्थिर कौन होता है? पत्थर, पहाड़, पर्वत। ऑप्शन में सीधा पर्वत था आंसर, बाकी चीज को देखने की जरूरत भी नहीं थी। तो अचल का क्या होता है आपका? पर्वत। इसके और क्या कर क्या होते हैं भैया? गिरी, शैल, ये सब क्या है आपके पर्वत के पर्यायवाची शब्द होते हैं, ये लिख लो, काम आते हैं। अब विहग, विहग मतलब ना पक्षी को बोला जाता है, पक्षी जो होते हैं, इसी में ना विहग के जैसा एक और शब्द होता है विहंग, ये दोनों को याद रखना, पक्षी और विहंग दोनों को, ठीक है। ये क्या होते हैं आपके पर्यायवाची शब्द के रूप में आते हैं, चिड़िया उसी में बोल लो, ठीक है। धीर मतलब क्या भैया? धीर पुरुष बोलते हैं ना, शांत पुरुष, सीधा सा। महाकाय मतलब क्या? गणेश जी, लंबोदर, महाकाय, वक्रतुंड, एकदंत, ये सब किसके नाम है? गणेश जी के नाम है। तो गणेश जी क्या है? शांत, धीर, धीर, धीरज, ये सब है, ठीक है। अगला 52। अच्छा एक चीज और यहां पर लिख लेना, तो ये विहग वाले में इंपॉर्टेंट हो सकता है शकुनी, शकुनी भी बोला जाता है विहग पक्षी का एक और क्या पर्यायवाची है, तो शकुनी भी पर्यायवाची होता है, ये लिख लेना, बहुत ही इंपॉर्टेंट है।
क्वेश्चन नंबर अगला, छ ज ट, ठीक है, इत्यादि क्या है? छ ज ट इत्यादि क्या है? स्वर है, अक्षर है, रस है, शब्द है। मुझे पता है वर्ण है सभी के सभी, तो अक्षर मैं मान सकता हूँ, वर्ण अक्षर एक ही होते हैं, राइट आंसर। लेकिन एक ऑप्शन था स्वर, दूसरा वह ऑप्शन रहता व्यंजन। तो स्वर, व्यंजन और अक्षर तीनों दिया रहता है, अक्षर या इसके जगह वर्ण लिखे रहे तो प्राथमिकता किसको दोगे? स्वर तो होगा नहीं है, व्यंजन और वर्ण में किसको प्राथमिकता दोगे? अभी भी आपको वर्ण को प्राथमिकता देना है, क्योंकि ये सारे पहले वर्ण है। वर्ण आने के बाद ये स्वर वर्ण अलग होते हैं और व्यंजन वर्ण पहले होते हैं। तो बेसिकली ये पहले क्या है, वर्ण के अंतर्गत आते हैं। जैसे मैं एक और लिखूं, लड़का, लड़की और इंसान या मनुष्य, तो लड़का और लड़की क्या मनुष्य में पहले आते हैं, फिर वो लिंग के अनुसार अलग अलग बांटे जाते हैं। तो मनुष्य होता, वैसे यहाँ पर अक्षर ही होता आंसर। और ये सभी क्या है, व्यंजन वर्ण है। स्वर वर्ण क्या होते हैं, आपको मैंने बताया ग्यारह प्रकार के शब्द, वर्णों को मिलाकर जो एक ध्वनि बनती है, ध्वनि या शाब्दिक अर्थ वाला, उचित अर्थ वाला जो पद बनता है उसको हम लोग शब्द बोलते हैं। ढ का उच्चारण स्थान क्या होता है, ढ का, तो एक पूरा आपको बता देता हूं, जैसे क वर्ग होता है, च वर्ग होता है, ट वर्ग होता है, त वर्ग होता है, प वर्ग होता है। इसके लिए जो हम लोग यूज करते हैं ना, के टी एम डी ओ, ये हमारा ट्रिक है। इस ट्रिक के माध्यम से याद कर लो। और ऐसी ही अगर ट्रिक्स के माध्यम से सारी चीज़ों को आपको याद करना, हर चीज़ को हिंदी के एक एक चीज़ को आप ट्रिक के माध्यम से पढ़ना चाहते हैं तो आप हमारे कोर्स को परचेस कर ले, ठीक है, हॉस्टल वॉर्डन वाले, वहाँ से आपको तैयारी हो जाएगी। बाकी बहुत सारी जो हैं कुछ कुछ और ट्रिक्स वो मैंने अपने हर Playlist में जो हिंदी के एमसीक्यू सीरीज कराए उसमें बताते गया हूँ, तो वहाँ से भी आपको मदद मिल जाएगी। अब ये के टी एम डी ओ मतलब के मतलब कंठ, कंठ से स्थान से क वर्ग की उत्पत्ति होगी। तो क वर्ग वाले जो भी पांच ठोक आके वर्ण आते क ख ग घ अंगा, वो सब कंठ से होंगे। च छ ज झ इया वाला तालु से होंगे। उसके बाद ट ठ ड ढ न वाले किसमें मूर्धा से होंगे। त थ द ध न दंत से होंगे, दांत के पास आपका जीभ स्पर्श करता होगा। प फ ब भ म ओष्ठ से होंगे कि ओठ आपका जुड़ता है इसमें। इसके अलावा य र ल व ये जो होते हैं इसके अपने अपने अलग हैं, जैसे कि य वाला जो होता है तालु होता है, र और ल वाले जो होते हैं मूर्धा होते हैं, व जो होता है दंतोष्ठ होता है, दंतोष्ठ। वही श श श ह ह वाला जो होता है कंठ के स्थान से होता है। इस प्रकार शक्कर वाला जो तालु, तो इस प्रकार से ये बहुत सारे आपके वर्ण हैं जो अलग अलग स्थान से उच्चारित किए जाते हैं। इसमें ढ के बारे में पूछा था तो ट ठ ड ढ सीधा आपका मूर्धा राइट आंसर हो जाता, तो मूर्धा आपका राइट आंसर होगा। क्लियर।
इसी में मैंने आपको अघोष श घोष ये भी बताया, तो पिछले जो हमारे टॉप फोर्टी क्वेश्चंस का जो सेट था उसको आप लोग देखिएगा, ठीक है, वहां पर से आपका हो जाएगा। मस्तूल किस भाषा का शब्द है? अरबी, फारसी, अंग्रेजी, पुर्तगाली। तो मस्तूल में क्या आ रहा है? ला, पुर्तगाली में आ रहा है ला, सीधा इसको जोड़ लेना मस्तूल। और पुर्तगाली वाले शब्दों को मैंने क्या बोला था, जितने भी शब्दों से आपको लगे कि मैं इसमें गाली दे सकता हूँ, अगर उसने किसी सामने वाले पर्सन ने मेरे साथ ये किया तो सब पुर्तगाली में आएंगे। जैसे आलपिन चुभ होने से मैंने बताया था गाली निकलेगा, गमला फेंक के मारोगे गाली निकलेगा, किसी को तौलिया फेंक के मारोगे गाली निकलेगा। अब अपना तौलिया किसी दूसरे के मुंह पर फेंक के मारोगे तो गाली नहीं देगा सामने वाला, गाली देगा तो पुर्तगाली में आ जाएगा। पिस्तौल दिखाओगे किसी को तो गाली देगा तो पुर्तगाली में आ जाएगा वो, ठीक है। तो ये सब याद रखना। तंबाकू जो है स्पेशली पूछा जाता है, पुर्तगाली शब्द होता है, ये याद रखना। अरबी मैंने बता दिया था आपको, फारसी मैंने बता दिया था। अंग्रेजी शब्द क्या भाई, जितने भी प्रकार के आप शब्द बोलते हैं, जैसे कि क्या station, academy, university, hospital, bus, train, ये सब क्या है, अंग्रेजी के शब्द है। कर्मधारय समास के कितने भेद हैं? कर्मधारय समास के कितने भेद हैं? दो, तीन, चार, पांच। तो कर्मधारय समास के भेद हैं हमारे टोटल चार प्रकार के। कौन कौन से लिख लो। एक होता है विशेषण, विशेषण पूर्व पद। दूसरा होता है विशेष पूर्व पद। विशेष क्या होता है? विशेषण मतलब जिस चीज की विशेषता बताई जाती है उसको विशेषण बोलते हैं, जो कि संज्ञा और सर्वनाम है। तो संज्ञा और सर्वनाम हमारे विशेष के अंतर्गत आते हैं क्योंकि हम लोग उसकी विशेषता बताते हैं। फिर ये दो हुए, फिर एक आता है विशेषणों भय, क्या आएगा? विशेषणों भय। और एक आता है विशेष्यो भय, विशेषो भय पद। ये चार प्रकार के होते हैं आपके कर्मधारय समास। ऐसे ही बहुव्रीहि भी चार प्रकार के होते हैं। एक व्यतिहार होता है, एक समा समाधिकरण होता है, एक व्याधिकरण होता है, एक व्यतिहार होता है, और एक याद नहीं आ रहे, टोटल चार होते हैं, ठीक है। वर्तनी का सबसे बड़ा आधार है उच्चारण, चिन्ह, मात्रा, उपयुक्त सभी। वर्तनी आप जब तक अच्छे से उच्चारण नहीं कर पाओगे किसी चीज को, आप अच्छे से लिख भी नहीं पाओगे, चाहे आपको मात्रे की कितनी भी जानकारी हो। सभी, जब भी मैं सभी बोलता हूं तो भा में मेरा भार जाता है, इसलिए उसमें बड़ी की मात्रा आती है। मैं बोलूंगा जाति, जाति बोलूं तब मैं छोटी की मात्रा आएगी क्योंकि मैं उसमें भार नहीं दे रहा हूं। लेकिन मतलब जाति है, तब जाति है वाले में मैं ती में भार दे रहा हूं, इसलिए बड़ी की मात्रा आती है। तो ये कब जानोगे आप? जब उच्चारण से आप महसूस कर पाओगे। तो वर्तनी का सबसे बड़ा आधार उच्चारण होता है। और वर्तनी क्या होता है? लिखने की रीति को वर्तनी कहते हैं, लेकिन उसका आधार क्या है सबसे बड़ा? उच्चारण। तो ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा। क्लियर।
यशोधरा किस संधि का उदाहरण है? अयादि संधि, व्यंजन संधि, दीर्घ संधि, विसर्ग संधि। यशोधरा, अगर किसी स्टूडेंट का नाम हो तो समझ लो आपके नाम का जो संधि होता है वो क्या होता है? विसर्ग संधि होती है। कैसे इसका संधि विच्छेद होता है? यशः धन धरा, तो यह विसर्ग जो है ओ की मात्रा में कन्वर्ट हो जाता है, यशोधरा हो जाता है। ठीक है, तो जब कभी भी विसर्ग के साथ किसी व्यंजन वर्ण की या स्वर वर्ण की संधि होती है तो उसको विसर्ग संधि कहते हैं। जब किसी व्यंजन के साथ स्वर या व्यंजन की संधि होती है तो व्यंजन संधि कहलाता है। और आयादि और दीर्घ स्वर संधि के उदाहरण है तो स्वर वर्णों का जब स्वर वर्णों के साथ संधि होती है तब स्वर संधि बनता है। तो स्वर संधि केवल एक है जिसका स्वयं के साथ होता है और किसी अन्य के साथ वो संधि नहीं कर पाएगा। व्यंजन अपने साथ तो करता है, स्वर के साथ भी करता है। विसर्ग अपने साथ तो करता है, स्वर के साथ भी करता है। अभी भी आपने देखा व्यंजन के साथ भी कर ले रहा था, यशधरा। नायक गायक शब्द में कौन सी संधि है? ये होता है गायक में अयादि संधि। कैसे अयादि संधि होता है मैंने इसके बारे में आपको बताया। अव, आव, अय, आय, आई, ऐ, ये वाले शब्द देखेंगे तो गायक में क्या दिख रहा है? यक दिख रहा है, यक, यक मतलब अक। गायक में क्या दिख रहा है? अक नहीं दिख रहा, आक, सॉरी, गायक आय नहीं दिख रहा है यहाँ पर। यहाँ का आ की मात्रा और यहाँ का या, आय। आय किसमें आता है? अयादि संधि में आता है। कैसे बनता है ये? इसकी मात्रा का आपको डिफरेंस समझना होगा। जब एक मात्रा हो और ऐसे आपको एक मात्रा वाला तो ध्यान नहीं आ रहा, चलो ने प्लस अन, एक मात्रा हो और इधर स्वर आए तो ये किसमें बन जाता है? अय में। जब यही दो मात्रा हो जाए, जैसे कि कैसे गए प्लस अक, तो किसमें बदल जाएगा? आय में। कैसे? जैसे ने प्लस अन, न य न, तो अय में बदला। गए प्लस अक गायक, तो डबल मात्रा था तो आ की मात्रा में बदल गया ये। तो यही समझना है कि जब भी गायक आ की मात्रा दिखे तो आय वाला टूटेगा, मतलब डबल मात्रा लगेगा, चाहे आई की हो चाहे ओ की हो, डबल मात्रा लगता है। ठीक है, जब सिंगल वाला दिखे अय या अव तो आपको क्या दिखना है? सीधा एक वाला दिखना है। जैसे पवन, पो प्लस अन, अव में बदल जाएगा। जैसे ए और ए मिलकर क्या बना रहे थे यहाँ पर? ए मिलकर ए और आई बना रहे थे, वैसे ओ और अ मिलकर क्या बनाएगा? अव बनाएगा। अव और अ या आ मिलकर क्या बनाएगा? आव बनाएगा।
तो अव और आव से आपको समझना है, तो एक मात्रा लगेगा, ठीक है। तो ये पो एक मात्रा था तो पवन हो गया। जब इसी को पावन लिखना होगा तो ये क्या हो जाएगा, आओ प्लस अन हो जाएगा। और दो मात्रा तो अ की मात्रा बढ़ गई, दो मात्रा तब अ की मात्रा लगी, तो ये किसमें आ गया, अयादि संधि में। क्लियर। कभी हो सकता है कि आपको सीधा पूछ दे ए के रूप में टूट रहा है कि ए के रूप में टूट रहा है, ए की ए या ओ या औ के रूप में टूट रहा है, तो आपको आना चाहिए ये चीज। अगला क्वेश्चन, अनिवार्य का विलोम शब्द है अपरिहार्य, वैकल्पिक, ऐच्छिक, आवश्यक। अनिवार्य का विलोम क्या होगा? तो अनिवार्य का मतलब समझ पा रहे होगे आप कि ये करना आपको जरूरी है, इसके अलावा आपके पास कोई भी क्या नहीं है, ऑप्शन नहीं है। ऑप्शन रहेगा तो क्या हो जाएगा, वो वैकल्पिक हो जाएगा। तो ऑप्शन नहीं है कि विलोम, विलोम क्या होगा, अपोजिट क्या होगा, ऑप्शन है मतलब वैकल्प, विकल्प है। तो अनिवार्य का अपोजिट हो जाता है वैकल्पिक। वैसे ही अपरिहार्य का परिहार्य या फिर ऐच्छिक का अनैच्छिक बोल सकते हो और आवश्यक का अनावश्यक बोल सकते हो, अनावश्यक, अनैच्छिक। क्लियर। अगला क्वेश्चन, शास्त्रों की बात में कविता का दखल समझना यह भी धर्म के विरुद्ध है। इस वाक्य में यह किस प्रकार का सर्वनाम है? यह जो शब्द है वो किस प्रकार का सर्वनाम है? तो यह क्या होता है भैया, निश्चयवाचक सर्वनाम होता है। यह वह ये वे हम लोग बोलते हैं ना, तो ये क्या होता है, निश्चयवाचक सर्वनाम के अंतर्गत आता है। ठीक है। निजवाचक में क्या आता है, स्वयं। व्यक्तिवाचक में बताया था, सॉरी पुरुषवाचक में बताया था, अन्य पुरुष, मध्यम पुरुष, उत्तम पुरुष, पुरुषवाचक बोलते हैं उसको। एक पुरुषवाचक होता है जिसमें एक तीन आता है, सबसे पहले उत्तम, फिर आता है मध्यम, फिर आता है अन्य पुरुष। निजवाचक में स्वयं के बारे में, निश्चय में यह वह, संबंधवाचक में संबंध बताएगा, अनिश्चयवाचक में निश्चित नहीं है, कोई कुछ इस प्रकार का आ जाता है, संबंध में जो सो इस प्रकार के शब्द। अगला क्वेश्चन, अवर्ण का उच्चारण स्थान क्या है? कंठ, तालु, मूर्धा, दंत। अवर्ण का उच्चारण स्थान, तो अ का उच्चारण होता है आपके कंठ से। कहां से होता है? कंठ से। और कैसा स्वर था ये? मध्य स्वर था, तो अ का कहां से होगा? आपके कंठ से इसका उच्चारण होता है। जैसे उ का था, उ में क्या होता आपके फ्रंट भाग में आ रहा था, मतलब उ मतलब क्या आएगा आपके ओष्ठ में आ जाता है, वैसे ये कंठ में था। जैसे ई था, ई ई, ई के ई, इमली के ई, ये सभी किस में आते हैं? आपके तालव्य में आते हैं, क्योंकि तालु में आता है। तो कैसे याद करना, इमली को हम लोग क्या करते हैं, चाटते हैं, तो तालु से ही तो चटकारे लेते हैं ना, ऊपर वाले भाग से, तालु। अगला क्वेश्चन है, हरख का तत्सम है, हरीश, हरख, हर्ष, हरख। तो हरख का होता है हर्ष। हर्ष ही एक दिख रहा है जो संस्कृत शब्द है, हर्ष मतलब आनंदित आप महसूस करते हो, हर्ष आता है।
अगला क्वेश्चन, निम्नांकित में प्रेरणार्थक क्रिया का उदाहरण है। देना, सुनना, समझना, पढ़वाना। तो निम्नांकित में प्रेरणार्थक, प्रेरणार्थक का सब अर्थ क्या होता है? प्रेरणार्थक का अर्थ होता है कि आप किसी कार्य को करवा रहे हो किसी और से, जैसे लिखना का लिखवाना, पढ़ना का पढ़वाना, उठाना का उठना का उठाना या उठवाना। तो वैसे यहाँ पर देना, देना मतलब आप खुद दे रहे हो, सुनना आप खुद सुन रहे हो, समझना आप खुद समझ रहे हो, पढ़वाना, ये जो पढ़वाना होता है यही क्या है आपका प्रेरणार्थक है। प्रेरणार्थक क्रिया होती है, नाम धातु होती है और क्या होती है आपकी यौगिक होती है। नाम धातु में आप क्या बोलते हो? नाम धातु में जैसे कि हथियाना, हाथ का हथियाना, बात का बतियाना, लात का लतियाना, ये सब क्या आना आना वाला, याना याना वाला जुड़ जाता है, वो सब क्या होता है आपके नाम धातु में आते हैं। अगला क्वेश्चन, वाक्य के शुद्ध रूप का चयन करो। दोनों चींटियों में कौन सी उच्च है? दोनों चोटियों में कौन सी उच्चतर है? दोनों चोटियों में से कौन सी अधिक उच्च है? दोनों चोटियों में से कौन सी अधिक उच्चतर है? आपने पढ़ा होगा degree, positive degree, comparative degree और सुपरलेटिव डिग्री, ठीक है, ये इंग्लिश में हम लोग पढ़ते हैं, इतना तो सबको याद रहता है। इसी में क्या होता है, एक एग्जाम्पल गुड बेटर बेस्ट, मैंने पिछले क्लास में भी बताया था गुड बेटर बेस्ट। जैसे मैं अपने बारे में बात करूं तो मेरा इंग्लिश क्या है, गुड। वैसे हमारी एक मेंबर है तब्बू उनका नाम है, उनसे मैं अपने इंग्लिश को कंपेयर करूंगा तो मेरा कैसा है, बेटर है। मेरा इंग्लिश कैसा है, बेटर है। और जब मैं सर के बारे में बात करूं तो पूरे स्टाफ में उनका इंग्लिश बेस्ट है सभी में। तो जब सभी लोगों में तुलना करो तो बेस्ट बोलते हैं, दो लोगों के बीच तुलना करो तो बेटर बोलते हैं, अपने आप के बारे में बताओ तो गुड बोलते हैं, मतलब पॉजिटिव डिग्री का यूज करते हैं। सेम यहां भी होता है, इसको तुलनात्मक विशेषण बोलते हैं हम लोग। तो इसमें होता है उच्च, उच्चतर और उच्चतम। वैसे वहां पर कोमलता, कोमलतर और कोमलतम था और एक कोमलता था, कोमल था, कोमलतर था और कोमलतम था और एक कोमलता था। क्या नहीं था तो कोमलता नहीं होता, तर और तम वाले होते हैं हमारे विशेषण के अंतर्गत। तो इसमें शुद्ध रूप चुनना था, तो उच्च होता क्या? हाँ होता। दोनों चोटियों में कौन उच्च है, दोनों चोटियों में कौन सी उच्चतर है, हो सकता था अधिक उच्च है ये बोल सकते थे, अधिक उच्चतर है ये बोल सकते थे, ठीक है। अब इसमें बोला कि सबसे शुद्ध कौन सा होगा, बोलचाल की भाषा में तो सभी प्रयोग कर सकते हो, लेकिन मैंने बोला जब अपने बारे में बात करना तो उच्च बस बोलूंगा, जब दो लोगों से कंपेयर करना तो उच्चतर बोलूंगा। तो दो लोगों से कंपेयर हो रहा है क्या दोनों चोटियों में, तो ये तो उच्च नहीं, उच्चतर आएगा, तो दोनों चोटियों में से कौन सी उच्चतर है ये राइट हो जाएगा। दोनों चोटियों में से कौन सी अधिक उच्च है, नहीं, उच्चतर का प्रयोग करना है आपको शुद्ध रूप में, ठीक है। तो ये दोनों भी गलत हो जाएंगे। तो कौन सी उच्चतर होगी ये बताओगे। जैसे सीता और गीता में कौन ज्यादा सुंदरतर है, सुंदरतर है ये बोलोगे आप, सुंदरतर है बोलोगे, ठीक है।
अगला क्वेश्चन, इनमें से किस विकल्प में कोई भी वर्ण घोष नहीं है? तो घोष एक होता है घोष और एक होता है अघोष, एक होता है अघोष और एक होता है सघोष। शुरू के दो होते हैं अघोष अघोष, अंतिम के तीनों होते हैं सघोष सघोष। इसी को ही घोष के नाम से भी जानते हैं। अघोष मतलब क और ख वाला, क ख च छ ज झ ट ठ त थ, ये सब किस में आएंगे, और प फ, ये सब किस में आएंगे? आपके अघोष में आएंगे। उसके अंतिम के तीन ग घ, कल के सेलिब्रेशन के बलून्स लगे हैं, वो अचानक से बीच बीच में विस्फोट कर रहे हैं, अभी मैं भी घबरा गया था कि क्या हो गया, ठीक है। तो एक ग घ अंगा, तो ग घ अंगा जो अंतिम के तीन होते हैं वो क्या होते हैं? आपके घोष या सघोष के अंतर्गत आते हैं। पूछा गया था कौन सा नहीं है, तो ये पहले और दूसरे कॉलम वाले नहीं होते हैं भाई। और कौन सा नहीं होता है, तो य र ल वाले नहीं होते हैं, बाकी श श ह वाले आपके सघोष में आते हैं, तो घोष नहीं होते। कौन से? य र ल वाले। सारे आपके स्वर वर्ण जो होते हैं वो सघोष या घोष होते हैं। हमको पूछा था आ स्वर वर्ण है, तो ये तो घोष नहीं है क्या? ये तो है, तो ये गलत हो गया। नहीं है पूछा है ग ट ढ, तो ग तो नहीं था लेकिन ट ठ ट आ गया, तो क ट पहले वर्ग में आता है, तो ये भी नहीं होगा। क त प, ग तो आ ही गया था ना सीधा सीधा, तो ग तो घोष वर्ग में है, घोष कौन सा नहीं है तो देख लिए। क त प, तो क नहीं होता, त नहीं होता, प नहीं होता, ये राइट आंसर हो गया। ई च द, ई तो होगा, च भी होगा, च नहीं होगा लेकिन ई हो गया तो ये भी हट जाता है, तो सीधा आपका ऑप्शन सी ही बचता है कि कौन कौन सा नहीं है, कौन सा ग्रुप नहीं है, तो जिसमें क त और प है जो तीनों में नहीं है, तीनों क्या होते हैं? अघोष होते हैं। अगला क्वेश्चन, इस वाक्य में बताओ कि तात्कालिक वर्तमान काल में परिवर्तित हुआ है। तात्कालिक का मतलब मैंने क्या बोला था कि तुरंत हो रहा होगा, वो चल रहा होगा। जैसे अभी मैं क्या कर रहा हूँ, पढ़ा रहा हूं, तो जहां भी रहा हूं, रहा है, ये वाला है, है के टेंस में, तब आप क्या बोलोगे उसको? तात्कालिक वर्तमान। अब उसी में परिवर्तित करना है किसको? श्याम खाता होगा, तो श्याम खाता होगा क्या बोलूंगा? श्याम खा रहा है, क्योंकि वर्तमान काल है। इसी को बोलता भूतकाल में, जो तात्कालिक से बदल कर किस में आ जाता? अपूर्ण में, तो मैं क्या बोला? खा रहा था, ठीक। तो खा रहा है ऑप्शन ए में ही दिख रहा है, सीधा सीधा आंसर हो जाएगा श्याम खा रहा है। शायद श्याम खाता हो संभाव्य है, शायद है लगता है, श्याम खाता हो संभाव्य है, लेकिन ये कौन सा संभाव्य होगा? होगा मतलब भविष्य, संभाव्य भविष्य में आ गया। खाता हो संभाव्य है, लेकिन कौन सा हो वाला आया तो वर्तमान, तो दोनों संभाव्य थे लेकिन ये वर्तमान का था, ये भविष्य का था। क्लियर? तो हमारा ऑप्शन ए सही था। श्याम ने खाया है, श्याम ने खाया है मतलब आप सामान्य रूप से बता रहे हो कि भैया श्याम ने उस चीज को खाया है। सतसई में कौन सा समास है? सतसई में फिर से गलती कर दिया, पूर्ण में आएगा वो। ये वाला जो था ये श्याम ने खाया है, खाया है मतलब आप बताए हो, जैसे खा चुका है मतलब खाया है, आता जाता त वाला आता है तो क्या होता है वो सामान्य में होता है। तो दो बार मिस्टेक मैं कर चुका हूँ, आप ध्यान रखना इसको, मैं बार बार खुद को याद दिलाकर इसको बता दे रहा हूँ कि ता है, जाता है, नहाता है, खाता है, ता है, ता है, ता है, ती है, ये वाले शब्द आएंगे तब सामान्य में आएगा, वर्तमान में। खाया है मतलब खा चुका है, तो ये किस में आएगा, पूर्ण वर्तमान में आएगा। सतसई में कौन सा समास है? सतसई में अव्ययी भाव, द्विगु, तत्पुरुष और बहुव्रीहि। तो सतसई सामने क्या दिख रहा है, सत, नंबर आ रहा, नंबर किस में आता है, द्विगु में आता है। द्विगु में द्वि मतलब दो होता है, तो ये क्या नंबर वाले जितने भी नंबर वाले आते हैं आपके किस में होते हैं, आपके द्विगु समास के अंतर्गत होते हैं। क्लियर, बाकी के बारे में हम डिस्कस कर चुके हैं। हथियार में कौन सी संज्ञा है? हथियार में कौन सी संज्ञा है? व्यक्तिवाचक, गुणवाचक, जातिवाचक, भाववाचक। हथियार एक किसी बारे में नहीं बता रहे, किसी एक वर्ग के बारे में, तो क्या जातिवाचक में आ जाएगी। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसमें बंदूक बोल देता तो व्यक्ति में आ सकता था। ठीक है। निम्न में शुद्ध शब्द रूप कौन सा है? उपर्युक्त, उपरोक्त, उपर्युक्त, उपर्युक्त। ये ऊपर ही था, ये ऊपर है। प्रोनाउंसिएशन मतलब वही उच्चारण में आपको ध्यान देना है। वर्तनी की शुद्धि इसका सबसे बड़ा आधार क्या था? ये वर्तनी का सबसे बड़ा आधार क्या था? उच्चारण। ऊपर था, र पूरा मैं पढ़ रहा हूँ, ऊपर, र आधा ही पढ़ रहा हूँ रेफ के रूप में। तो आपका राइट आंसर ये वाला होता है, ऊपर युक्त। ये क्या होता है हमारा सबसे सही है, बाकी सब गलत थे। उपरोक्त हम लिखने के लिए उपरोक्त लिख देते हैं लेकिन वो गलत है, सही नहीं होता है। अगला है, जिसके बिना कार्य न चल सके शब्द के लिए कौन सा होगा? जिसके बिना कार्य न चल सके शब्द समूह के लिए एक शब्द क्या होगा? अत्यावश्यक, अपरिहार्य, आवश्यक, अपेक्षित। अच्छा, एक चीज आप लोगों को कहना भूल गया, अगर आप लोगों को इसके आंसर पता होते हैं तो आप लोग कमेंट कर दिया करें, ठीक है। ये नहीं कि आप कमेंट नहीं करें, आप लोगों को कमेंट कर देना है। तो ये मैं बताते चलता हूँ, चलो इसको, जिसके बिना कार्य ना चल सके, तो कार्य ना चल सकेगा क्या सेंस है कि वो आवश्यक होगा, तो आवश्यक ही आंसर है आपका। कार्य ना चल सके मतलब उसकी जरूरत मुझे ज्यादा है, अब उसकी जरूरत एकदम ही ज्यादा हो जाए, जैसे ऑक्सीजन उसके बिना मैं रह ही नहीं सकता, तो उसके बिना कार्य ही ना बने तब अत्यावश्यक हो। कार्य ना चले आवश्यक, कार्य ही ना बने, ही शब्द आना जरूरी है, तो अत्यावश्यक। अपरिहार्य, जो बिना किसी उपाय से, उपाय बोलता हूं, अत्यावश्यक के लिए, सॉरी अपरिहार्य, जो किसी उपाय से दूर ना किया जा सके, मतलब कोई उसको हटाने के लिए उसकी जगह कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है मेरे पास, तो क्या होगा अपरिहार्य, कि उसके बिना किसी भी चीज को किया नहीं जा सकता है, दूर नहीं किया जा सकता, तो दूर नहीं किया जा सकता तो अपरिहार्य। तो जो किसी उपाय से दूर न किया जा सके अपरिहार्य, जो बिना कार्य न चल सके आवश्यक, और जो एकदम ही आवश्यक हो अत्यावश्यक। अपेक्षित, जिसकी की आप उपेक्षा कर रहे हो या आप उसकी आशा कर रहे हो, चाह कर रहे हो, उपेक्षा बोल रहा था, अपेक्षा कर रहे हो कि मुझे ये चाह है, मैं ये चाहता हूँ ये हो जाए वो हो जाए, ये क्या है, आपकी अपेक्षा है, उसी को अपेक्षित बोलते हैं। बोलते समय उच्चारण की स्पष्टता के लिए किसी अक्षर पर विशेष बल देने की क्रिया को क्या कहते हैं? तो बोलते समय उच्चारण की स्पष्टता के लिए किसी अक्षर पर विशेष बल देंगे तो विशेष बल क्या कहलाएगा? अक्षर पर जब देंगे तो बलाघात कहलाएगा। वहीं पर किसी संज्ञा सर्वनाम पर देने लग जाए या वर्ग पर, वर्ण पर, वाक्य शब्द पर देने लग जाए, अव्यय पर देने लग जाए, संज्ञा सर्वनाम नहीं, अव्यय पर देने लग जाए, अव्यय शब्द पर, तो निपात कहलाता है। सेम क्या रहेगा, यही रहेगा। बोलते समय उच्चारण की स्पष्टता के लिए किसी अव्यय पर बल देने लगे, जो उसके उसमें क्या कर दे, परिवर्तन कर दे, तो निपात कहलाएगा। लेकिन अक्षर पर विशेष बल दोगे तो क्या कहलाएगा, बलाघात कहलाता है। संगम और युग्मक क्या है, जोड़ मिलन, यही तो है। तो निपात समझे, किसी अव्यय शब्द पर अगर या पद पर दे रहे हैं, क्या उसको जोड़कर विशेष बल दे रहे हैं तो निपात कहलाएगा, अदरवाइज बलाघात। पलक किस भाषा का शब्द है? पलक, पलक में क्या कुछ फंस जाता है, तो मैंने क्या बताया, फारसी। शायद क्वेश्चन डबल आ गया क्या। ओछे की प्रीत बालू की गीत लोकोक्ति का भावार्थ क्या है? चल रहा है ना, और उसमें बैटरी है ना, इसमें दो पॉइंट हो गया है, मतलब दो पॉइंट है, अभी जिंदा है छियासठ परसेंट, उसमें कितना है नहीं बताता, चलो ठीक। तो ओछे की प्रीत बालू की गीत लोकोक्ति का भावार्थ क्या है? सिंपल सी बात है, बालू आपके हाथ में रखोगे तो वो स्थिर रह पाएगा क्या? कभी भी स्थिर नहीं रहेगा। आप हाथ में रेत कर उठाकर देखना, वो कहीं ना कहीं से धीरे धीरे फिसलने लगेगा। तो जो चीज फिसल रहा है आपके हाथ में स्थिर नहीं है, वो क्या है? अस्थायी है। ऑप्शन देख लो किसमें अस्थायी वाला चीज है, तो एक पॉइंट से आप पकड़ सकते हो अस्थायी वाला चीज। देखो ऑप्शन ए दिया है, अनधिकारी को अधिकार देना व्यर्थ है, निम्न विचार वाले से मित्रता उचित नहीं, नीच की मित्रता अस्थायी होती है, अयोग्य व्यक्ति से संबंध बनाना निरर्थक है। अस्थायी किससे है? नीच की मित्रता का अस्थायी होता है। और दूसरा चीज क्या, ओछे की प्रीत, तो नीच की मित्रता प्रीत मित्रता सेम समान बता रहा है, और उसी से तो क्या बताएगा आपको, जोड़कर बताएगा कि उसका अर्थ क्या निकालना है। तो वो क्या होती है, नीच की मित्रता अस्थायी होती है, मतलब वो कभी भी आपको छोड़कर चलेगा चले जाएगा। जैसे बालू क्या होती है, आपके हाथ से फिसल जाती है। अगला क्वेश्चन, स्वर वर्णों का मेल होता है व्यंजन संधि, विसर्ग संधि में, उनमें इनमें से कोई नहीं, एक और ऑप्शन था यहाँ मिसिंग है, स्वर संधि में। आंसर क्या आएगा, स्वर संधि में। स्वर संधि में ही क्या होता है, स्वर वर्णों का मेल। व्यंजन में क्या होता है, व्यंजन प्लस स्वर या व्यंजन। विसर्ग में क्या होता है, विसर्ग प्लस स्वर या व्यंजन।
वर्तनी किसे कहते हैं या किसे कहा जाता है? और स्वर के बारे में एक चीज और बता दूं कि स्वर क्या होते हैं, किसी भी अन्य अक्षर से या वर्ण से परतंत्र होते हैं। परतंत्र मतलब स्वतंत्र होते हैं, उनको किसी भी प्रकार के अन्य शब्दों पर क्या बोलना चाहिए कि डिपेंडेंट नहीं रहते वो लोग, उनका उच्चारण आप आराम से कर सकते हो। अ आ, जैसे क बोलना है ना तो उसके आखिरी में अ की उपस्थिति जरूर है, तब वो क्या है, एक व्यंजन के रूप में आप उसको उच्चारित कर पाओगे। अदरवाइज बिना स्वर के सहारे से आप किसी भी व्यंजन का उच्चारण नहीं कर सकते। तो वर, अगला क्वेश्चन है, वर्तनी किसे कहा जाता है? पढ़ने की रीति, लिखने की रीति, वाक्य रचना को उन्मुक्त में से कहीं नहीं। तो मैंने आपको बताया था कुछ समय पहले कि लिखने की रीति को ही क्या कहा जाता है, वर्तनी कहा जाता है। और चार से पांच बार ये पूछा गया, और डीएड बीएड या टेट के एग्जाम में तो ये एकदम क्या बोलना चाहिए, उनका पेटेंट क्वेश्चन है, बार बार पूछा जाता है इसको, लिखने की रीति, लिखने की रीति। तो लिखने की रीति ही क्या है, वर्तनी। तो इसलिए आपको जब भी वर्तनी के लिए हम लोग क्लास में भी बताते हैं या मैंने जब पढ़ाया तो मैंने बोला आपको लिख लिख कर प्रैक्टिस करना है, देखना है कहाँ पर छोटा हुआ आ रहा है, कहाँ पर बड़ा हुआ आ रहा है, कहाँ पर छोटी ई की मात्रा है, कहाँ पर चंद्र बिंदु लग रहा है, कहाँ पर हलंत लगेगा, तो आप लिख लिख कर जानोगे। तो ये लिखने की रीति होती है। लेकिन इसका सबसे बड़ा आधार क्या है पूछा जाए तो पहले देखें क्या था, उच्चारण। उच्चारण के आधार पर ही आप लिख पाओगे। अगला है, निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द समूह का पर्यायवाची नहीं है? समूह का पर्यायवाची नहीं है। अच्छा, समूह मतलब क्या होगा भैया, झुंड, गुच्छा। तो इसके सारे पर्यायवाची में देख लो, ये निकर भी पर्यायवाची होता है इसका। पुंज, पुंज दल, दल पुंज बोलते हैं ना, जैसे पुष्प के बारे में बोलते हैं दल पुंज, मतलब क्या, उसकी जो पुंकेसर रहते हैं एक साथ रहता है, समूह में रहता है। सकल, सकल होगा क्या, नहीं। राशि, राशि भी क्या समूह में रहता है। सकल जो है ये आपका अलग चीज है, सकल मतलब संपूर्ण को बताएगा, पूरा। तो ये आपका राइट आंसर होता है, जो कि क्या है, इसका पर्यायवाची नहीं है। तो नहीं कौन सा नहीं है, सकल नहीं है। तो सकल का क्या मैंने बताया, संपूर्ण, पूरा, समस्त, ये सब आप बोल सकते हो, कुल बोल सकते हो। बाकी इसका दल, झुंड, संघ, ये सब क्या है आपके, निकर, पुंज, राशि, सकल, समूह, सॉरी सकल छोड़ दो, राशि, समूह, दल, पुंज, ये सब क्या हो जाएंगे आपके समूह का पर्यायवाची। अन्वेषण का शुद्ध रूप क्या है? अन्वेषण का इसका ना व न जो रहता है आधा रहता है, अन्वेषण, अ आधा ना, व में एक ही मात्रा वे क्षण, अन्वेषण। इसका संधि विच्छेद क्या होता है आप लोग ना कमेंट करके बताता। जैसे मनवंतर का मनु प्लस अंतर लिखे थे तो मनवंतर होता, अन्वेषण का क्या होगा, राइट तो ये है। अन्वेषण का संधि विच्छेद क्या होता है हम लोग को कमेंट करके बताना है, मतलब आप लोग को कमेंट करके बताना है, मैं कमेंट जरूर देखूंगा आप लोगों के।
अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द, साढ़े पाँच हो गया। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द भावाच, भाववाचक संज्ञा का सूचक है? तो भाववाचक कौन सा बताएगा? उमंग, पुस्तक, नदी, लड़का। लड़का क्या है? किसी जाति को ही बताएगा। नदी किसी जाति को ही बताएगी, पुस्तक किसी जाति को ही बताएगी। बचा क्या? उमंग। उमंग क्या अपने अंदर की भावना है आपकी, कि आप कितने उत्साह से भरे हुए हो किसी चीज को लेकर, उमंग में आता है। तो उमंग आपका क्या होगा? भाववाचक संज्ञा होगा। अगला क्वेश्चन, इनमें से कौन सा शब्द विदेशी भाषा से नहीं आया है? तो नहीं आया है बोल रहे भाई, नहीं को अंडरलाइन कर लो। शादी, साबुन, ट्रेन, कबड्डी। कबड्डी नहीं आया, हमारी देशज भाषा है, कबड्डी हम लोग खेलते थे, अभी वो बाहर प्रसारित हुआ है। ट्रेन इंग्लिश का है, साबुन पुर्तगाली का है। आपका साबुन में कोई दूसरा नहा ले तो आप क्या करोगे? उसको गाली दोगे। साबुन शेयर करते हो अच्छी बात है, लेकिन नहीं करना चाहिए, ठीक है। शादी, शादी करके क्या हो गया था? सरदार जी फंस गया था। कौन सा? चश्मे की दुकान वाला, फारसी का था। अस्सी, कमल का कौन सा शब्द पर्यायवाची नहीं है? कमल का कौन सा शब्द पर्यायवाची नहीं है? तो कमल जन्म किसमें लेता है? वो जल में, तो जलज होता है। नलिन उसको बोलते हैं, राजीव उसको बोलते हैं। जैसे राजीव लोचन मंदिर है, मतलब कमल नयन, राजीव लोचन एक ही जैसा ही है, कमल के समान नयनों वाला, तो राजीव भी उसी को होता है, कमल को बोलते हैं। उत्पल भी होते हैं। बचा क्या? रसाल। रसाल होता है आम्र का या आम का, आम बोलते हैं, आम्र बोलते हैं, रसाल बोलते हैं, सहकार बोलते हैं या सहकर बोलते हैं, ठीक है। इसी को अमृत कुछ बोला जाता है, अमृत फल इस टाइप का भी कुछ बोला जाता है इसको, ठीक है। तो ये होता है। तो आपका रसाल जो होता है वो पर्यायवाची नहीं है, किसका? कमल का। कमल का रसाल नहीं है, बाकी तीन थे। इक्यासी, संयुक्त व्यंजन कितने हैं? संयुक्त व्यंजन कितने हैं? तो व्यंजन कितने हैं अपने आप में, कमेंट करके बताना। बेसिक क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कौन कितने प्रकार के हैं। स्वर मैंने बता दिया था ग्यारह, व्यंजन कितने बताना, वो ज्यादा तामझाम नहीं, उसमें गिनती के ही हैं वो लोग। उनमें से संयुक्त व्यंजन कौन थे मैं बता देता हूँ, वो होते हैं टोटल चार, छ, त्र, ज्ञ और श्र। छ जो होता है आधा क प्लस षटकोण का श, त्र बस होता है जो आधा त प्लस र, ज्ञ जो होता है आधा ज, हलंत लगता है आधा ज, जो भी आधे रूप में रहते हैं उसको हलंत के रूप में दर्शाते हैं, ज प्लस इया। और जो श्र होता है वो होता है शक्कर का आधा श प्लस र। समझ में आया? तो ये आपको याद करना है, ये आपको हमेशा ध्यान में रखना है कि ये चार जो होते हैं हमारे संयुक्त व्यंजन की कैटेगरी में आते हैं और इनको किस प्रकार से लिखा जाता है, कभी-कभी लिख के भी पूछा जाता है इनको, तो ये याद रखना है आपको।
क्वेश्चन नंबर बयासी, जिसे इस बात का ज्ञान न रहे कि कर्तव्य क्या है और अकर्तव्य क्या है, इसके लिए एक शब्द निम्न में से कौन सा होगा? कर्तव्य विमुख, कर्तव्य विमूढ़, किम कर्तव्य विमूढ़, अकर्तव्य। प्रश्न को आपको अच्छे से समझना है। इसमें पूछा जा रहा है, ये इन, ये डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं पूछा है, अनेक शब्दों के एक शब्द के लिए डायरेक्ट प्रश्न नहीं है। इसमें आपको बोला गया है कि जिसे इस बात का ज्ञान ना हो, मतलब उसको पता ना हो कि कर्तव्य क्या है, अकर्तव्य क्या है, मतलब वो निश्चित नहीं कर पा रहा है अपने जानकारी में कि कर्तव्य मेरे लिए क्या है और अकर्तव्य क्या है। तो निश्चित नहीं कर पाने के लिए हम लोग जो प्रयोग करते हैं वो होता है किम कर्तव्य विमूढ़। किम कर्तव्य विमूढ़ मतलब जो निश्चित न कर सके, तो ये होता है। ठीक, अधिकारी का बहुवचन क्या होगा? अधिकारी का, तो अधिकारी जन, अधिकारियें, अधिकारी वर्ग, इनमें से कोई नहीं। इसका सही होता है अधिकारी वर्ग। अधिकारी जन हम लोग नहीं बोलते, अधिकारी वर्ग की बात करते हैं। ठीक है, अधिकारी वर्ग बोलते हैं, कर्मचारी वर्ग बोलते हैं, तो वहां पर वर्ग शब्द सही होता है। जैसे पाठक के लिए पाठक जन, पाठक वर्ग, पाठक वृंद सब सही था, इसके लिए केवल यही बस है, जन वाला गलत होता है। क्लियर? ये अधिकारी हैं, ये आपको नहीं जोड़ना है मात्रा वात्रा। साधु का बहुवचन ज्ञात करो, तो साधु का बहुवचन साधु ही होता है, इसमें किसी प्रकार के आपको मात्रा या और कुछ नहीं जोड़ना पड़ता। ऑप्शन बी ही करेक्ट होगा, साधु का साधु ही होता है। ये एकमात्र, एकमात्र नहीं और भी बहुत सारे शब्द हैं। ये एक ऐसा शब्द है जिसका एक वचन और बहुवचन दोनों समान होता है। मैं क्या बोला, एक वचन और बहुवचन दोनों समान होते हैं। जैसे आंसू होता है, आंसू अपने आप में बहुवचन होता है, वो हमेशा बहुवचन में ही प्रयोग किया जाता है। ठीक है, लेकिन ये एक वचन में साधु लिखा जाएगा, बहुवचन में भी साधु, मतलब इसमें लिखावट में कोई परिवर्तन नहीं होता, इसलिए ये एक वचन और बहुवचन दोनों में समान होते हैं। लेकिन आंसू जो होता है वो हमेशा बहुवचन होता है, तो उसमें जब भी सेंटेंस में यूज करते हैं तो उसके लिए बहुवचन की क्या हम लोग क्रियाएं लगाते हैं या मात्राएं लगाते हैं, लेकिन इसके लिए हमेशा जब एक वचन में यूज हो तो एक वचन के हिसाब से, बहुवचन में यूज हो तो बहुवचन के हिसाब से। तो ये डिफरेंस होता है, हमेशा एक वचन में यूज होना, हमेशा बहुवचन में यूज होना और हमेशा दोनों में यूज होना, ये तीन डिफरेंसेस होते हैं, उसको समझना। अगला क्वेश्चन है, कौन सा सदैव एक ही वचन में होता है? ठीक है, देख लेते हैं। कलम, लड़का, कुत्ता, जनता। जन, कुत्ता को क्या लिखोगे? कुत्ते। लड़का को लड़के, कलम को कलमे, या लड़कों भी बोल सकते हैं, कुत्तों भी बोल सकते हैं। जब विभक्ति के साथ आएगा तो लड़कों और कुत्तों होगा। ठीक है, वो राजाएं वाला गलती नहीं होगा, राजा का राजाओं ही होता है। ठीक है, राजाएं गलत था वहां पर। ये जनता, जनता जो होता है वो सदैव एक वचन में, जितना भी जनता हो गया, भीड़ हो गया, सभा हो गया ना, ये सब आप देखते हैं तो ये सब किसमें आ जाता है आपके एक वचन के अंतर्गत प्रयुक्त किए जाने वाले होते हैं।
एक वचन के अंतर्गत प्रयुक्त किए जाने वाले होते हैं। और भी शब्द है, लिख लो भैया, आग लिख लो, आग आया तो पानी भी आएगा, ठीक है। आग और पानी जो होते हैं सदैव क्या होते हैं, एक वचन में होते हैं। भीड़ बोला मैंने, सभा बोला मैंने, जनता बोला मैंने, जनता तो दिया था, भीड़ सभा। पुलिस ले लो, पुलिस भी हमेशा एक वचन में यूज किया जाता है। बारिश ले लो, दूध दही ले लो, दूध दही, मैंने बोला राइटिंग पे नहीं जाना, सब मेरे उच्चारण पर ध्यान देना। दूध दही घी, आग पानी, भीड़ सभा, पुलिस, बारिश। बारिश जो होता है हमेशा क्या होता है, एक वचन होता है। आज बारिश हो रही है, बारिश हो रहे हैं बोलते हो क्या? नहीं बोलते, बारिश हो रही है। पुलिस आई थी, पुलिसें आई थी बोलते हो नहीं? हमेशा कितने लोग भी आए पुलिस आई थी बोलते हैं। और हम लोग चालू भाषा में बोल देते कि पुलिस लोग आए थे, लोग आप जोड़ दिए ज्यादा लोग को बताने के लिए, लेकिन वो होता नहीं है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, कौन सा वाक्य भविष्य काल का उदाहरण नहीं है? तो भविष्य काल के लिए क्या था, तीन ही प्रकार के थे, कौन कौन से? सामान्य, संभाव्य और हेतु हेतु मद। ऑप्शन देखो, वह स्कूल जाएगा, सामान्य है तो उदाहरण नहीं है क्या? ये तो है भाई, है तो मैं काट रहा हूं क्योंकि मुझे नहीं है चाहिए, तो वह स्कूल जाएगा ये है, कौन सा है? सामान्य है। वह आप बुलाते तो मैं मैं अवश्य आता, बुलाते तो मैं अवश्य आता, तो बुलाते तो मतलब ये पीछे की बात कर रहा, मतलब ये भूत की बात कर रहा, तो ये मेरा क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। लगता है राम कल आएगा, आएगा भविष्य है, लगता है संभाव्य, तो संभाव्य भविष्य हो गया। नौ मन तेल होगा तो राधा नाचेगी, होगा तो नाचेगी, मतलब कोई एक काम होगा तो दूसरा होगा, कहाँ भविष्य में हो रहा है, तो क्या हो गया, हेतु हेतु मद। ये क्या था, हेतु हेतु मद भूत था, तो कौन सा नहीं था, तो ऑप्शन बी नहीं था। 87 विद्यार्थी कक्षा से निकले हैं, यह भूतकाल के किस रूप का उदाहरण है? विद्यार्थी कक्षा से निकले हैं यह भूतकाल के किस रूप का? तो विद्यार्थी कक्षा से निकले हैं, अगर मैं किसी को मुझे पूछे, कोई नया टीचर आया या दूसरे टीचर आया, विद्यार्थी कहाँ है, स्टूडेंट्स कहाँ है, तो मतलब अभी निकले हैं या निकले हैं, विद्यार्थी कक्षा से ही निकले हैं, तो निकले हैं मतलब अभी की ही घटना है तभी वो बोल रहे हैं, तो अभी की घटना को किसमें हम लोग बोलते हैं, इसको आसन्न भूत में बोलते हैं। किसमें बोलते हैं, आसन्न भूत के अंतर्गत रखा जाता है, तो आपका राइट आंसर आसन्न भूत हो जाएगा। पूर्ण में कंप्लीट हो चुका था, चुका था, चुकी थी, ये बोलते हैं। सामान्य भूत में आया गया ये बोलते हैं। हेतु हेतु मद में अभी ऊपर देखे कौन सा, अट्ठाईसवां क्वेश्चन, अट्ठासीवा, कौन सा वाक्य पूर्ण भूतकाल का है? वह काम कर रही थी, वह काम कर चुकी थी, वह काम करती थी, वह काम कर चुकी। तो कौन सा वाक्य पूर्ण भूतकाल का, पूर्ण हो चुका है मतलब भूतकाल में, मतलब चुका था, चुकी थी, तो वह काम कर चुकी थी, तो ऑप्शन बी मेरा क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा कि वह काम कर चुकी थी, क्या होगा, पूर्ण भूतकाल, ये क्या कर रही थी मतलब अपूर्ण में आएगा। काम करती थी, सामान्य बालचाल की बोलचाल की भाषा में होते हैं, ऐसा हम लोग लेते नहीं। वह काम कर चुकी, कम कर चुकी, कम काम कर चुकी बोल रहा है, तो ये किसमें आएगा आपके? वर्त, वर्तमान काल में आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि चुका था चुकी थी नहीं बोल रहा, चुकी बोल रहे हैं, काम कर चुकी, तो ये पूर्ण के बारे में बता रहा है, पूर्ण वर्तमान काल। अगला है प्रविशेषण कहते हैं परिमाण परिणाम बोधक विशेषण को, सार्वनामिक विशेषण को, संख्यावाचक विशेषण को या विशेषण के विशेषण को। तो प्रविशेषण क्या होता था, मैंने बोला जो विशेषण की या क्रिया विशेषण की विशेषता बताए उसको हम लोग प्रविशेषण। तो विशेषण के विशेषण को क्या बोलेंगे? प्रविशेषण कहेंगे। वो एग्जाम्पल भी दिया था, वह घोड़ा बहुत तेज दौड़ता है, तेज तो उसका विशेषण हो गया, बहुत प्रविशेषण हो गया। जिसकी विशेषता बताई जाए उसे कहते हैं, जिसकी विशेषता बताई जाए उसे क्या कहेंगे भाई? विशेष, विशेष्य, विशेषण। तो जिसकी विशेषता बताए विशेष्य कहलाता है। संज्ञा सर्वनाम की विशेषता बताते हैं और संज्ञा ही सर्वनाम को क्या बोलते हैं? विशेष्य बोलते हैं। तो जिसकी विशेषता बता जाए बताई जाए उसको हम लोग किस नाम से जानेंगे? विशेष्य के नाम से जानेंगे। और जिससे विशेषता बताई जाए विशेषण। किस पद में अपत्ययवाचक प्रत्यय नहीं है? अब आपको समझना है कि अपत्ययवाचक प्रत्यय होता क्या है। दो तो मैंने बताए थे, तद्धित और कृदंत। ये अपत्यय क्या आ गया? तो ऐसे प्रत्यय जो किसी व्यक्ति के नाम के आधार पर बनाए गए हों वो क्या होंगे? अपत्यय। मतलब किसी व्यक्ति के नाम पर आधार के आधार पर बनाए गए हो या व्यक्तिवाचक या जातिवाचक शब्द के नाम के आधार पर, व्यक्ति और जाति दोनों लेना ना, उनके नाम के आधार पर बनाए गए हो तो वो क्या कहलाते हैं आपके? अपत्ययवाचक कहलाते हैं। जैसे कि पांडव, ये किससे बना होगा? पांडु। जो पांडु शासक थे उनके नाम पर पांडव बोला गया। जो कुरुवंश के जितने भी लोग थे उसको कौरव बोला गया। जो पर्वत की पुत्री थी उसको क्या बोला गया? पार्वती बोला गया। वसुदेव गलत है, होता क्या है? वासुदेव। तो वसुदेव के पुत्र को वासुदेव बोलते हैं। तो अपत्यवाचक में चारों आएगा, ये नहीं आएगा, तो आपका आंसर भी होगा। वसुदेव गलत है क्योंकि उसको क्या होना था? वासुदेव होना था, तब वो अपत्यवाचक होता। और क्या हो सकता है? मनु। मनु का क्या होता है? मानव होता है। ये याद रखना, ये भी बहुत बार पूछा गया है, टेट के एग्जाम में बार बार पूछा गया है, याद रखना। तो मनु का मानव ये बनता है आपका अपत्यवाचक। तो जिस भी व्यक्ति या जातिवाचक शब्द से आप प्रत्यय के निर्माण करते हो, ऐसे शब्दों का निर्माण करते हो जो उसके वंश के बारे में बताए या उसके व्यक्ति के बारे में बताए, तो वो अपत्यवाचक में आ जाता है। ठीक है, तो पार्वती पर्वत की पुत्री थी इसलिए पार्वती ये अपत्य में आया है, ये ध्यान रखना। निम्नलिखित में से किस शब्द में कृत प्रत्यय लगा है? कृत प्रत्यय, कृत प्रत्यय के बारे में क्या बोला था? कृदंत बोला था। कृदंत मतलब क्या? जो धातु या क्रिया के साथ प्रत्यय लगाकर बनाया जाए, तो धातु शब्द होना चाहिए। अच्छा ही ये तो भाववाचक है, और अच्छा क्या है हमारा?
भाववाचक संज्ञा होता है, तो ये तो होगा नहीं, ये तो तद्धित में आएगा। होनहार, होनहार में हार प्रत्यय है और होन क्या होता है, मेरा धातु होता है, तो ये मेरा राइट आंसर होगा, होनहार कृत प्रत्यय में आएगा ये। गुरुत्व में, गुरु में त्व जुड़ा है, गुरु क्या होगा आपका व्यक्तिवाचक, सॉरी जातिवाचक के अंतर्गत आएगा। शत्रुता में शत्रु क्या होगी, क्या शत्रुता अपने आप में क्या होगी, भाववाचक होगी। गुरुत्व भी अपने आप में क्या होगा, भाववाचक होगा। लुटेरा में प्रयुक्त प्रत्यय के लिए सही विकल्प चुनो। लुटेरा में प्रयुक्त प्रत्यय सबको पता है, आखिरी में लूट शब्द होता है, लूट मतलब चोरी वोरी करके हम लोग जलाते हैं, वो लूट होता है, लूट एक शब्द होता है, उसमें एरा प्रत्यय जुड़ा होगा तो लूट तो होगा, सीधा सी बात है। एक ही मात्रा लगी, एक ही मात्रा किसमें लगता है, ये वाले में लगता है कि ये वाले में लगता है, ये सिंगल मात्रा को दर्शाता है, ये डबल मात्रा को दर्शाता है, ये आपको ध्यान में होना चाहिए। तो ये वाला लगेगा भाई, ए वाला, लूट प्लस एरा। लूटे प्लस रा नहीं होता है, लूटे वाला कोई शब्द नहीं होता, लूटना एक होता है अपने आप में क्या अर्थ प्रत्यय ही लगता है, उसमें आखिरी में अना वाला प्रत्यय लगता है जो कि संस्कृत का प्रत्यय होता है, उसको लूटना बोलते हैं, घटना बोलते हैं, लड़ना बोलते हैं, अना प्रत्यय जोड़ के। तो लूट एक शब्द होता है जिसमें एरा प्रत्यय लगेगा तो लुटेरा बनेगा। क्लियर। अगला क्वेश्चन, तद्धित क्या है? अभी मैं चार बार बता चुका हूं, तद्धित क्या होता है, प्रत्यय होता है जो किससे बनता है, संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया, क्रिया नहीं, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, अव्यय, इनके साथ जब प्रत्यय जोड़ दो तो तद्धित प्रत्यय आता है। बाकी धातु और क्रिया के साथ जोड़ो तो वो आपके कृत प्रत्यय के अंतर्गत आते हैं। प्रविशेषण भी हम लोग पढ़ चुके हैं। ज्ञ किन व्यंजनों का योग है, अभी मैंने लिखकर बताया था, ज्ञ में क्या आया था, ज प्लस इया, तो ऑप्शन नंबर आपका सी सही होता है ज्ञ के लिए। इसी के साथ मैं एक प्रश्न पूछता हूं आप लोगों की, जो कक्षा वाला छा होता है, ये छतरी का जो छा होता है, बारह खड़ी में या हिंदी वर्णमाला में उसकी स्थिति कहां पर होनी चाहिए? बारह खड़ी में उसकी स्थिति किसके बाद होती, कौन से अक्षर के बाद होती है? ऑप्शन आप लोग, ऑप्शन बोलता हूं, आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बता देना। अगला क्वेश्चन है, अजंत का सही संधि विजेत है। अजंत का, अजंत का, अब ये ना आपको समझ में आना चाहिए कि स्वर में टूट रहा है, व्यंजन में टूट रहा है कि विसर्ग में टूट रहा है। अजंत वाला था ज से ही टूटता, मुझे दिख रहा था ये व्यंजन में टूटते हुए, तो अज तो आता, और व्यंजन में जब कभी भी टूटता है तो आपका क्या आता है, हलंत के रूप में आएगा, तो ठीक है, ज के रूप में टूट रहा था। अब ज को जब तोड़ते हैं हम लोग तो ये किसमें, च और अ के रूप में टूटता है और ये मिलकर अचंत बनाता है, मतलब अजंत बनाता है। तो अच प्लस अंत जो होता है इसका राइट होता है अजंत का, ये ज के रूप में मत तोड़ना, ज से टूटेगा ये सही बात है, लेकिन च और अ के रूप में टूटता है, ठीक है। तो ये क्या हो जाता है आपका अजंत हो जाता है। तो अच प्लस अंत ही क्या कहलाएगा, अजंत कहलाएगा।
और कौन सा संधि था? तो व्यंजन संधि था। सातवां, उर्दू किस भाषा का शब्द है? तुर्की, अरबी, फारसी, अंग्रेजी। तो उर्दू खुद अपने आप में ना तुर्की भाषा का शब्द होता है। उर्दू खुद अपने आप में तुर्की भाषा का शब्द होता है। और तुर्की में और क्या क्या आते हैं तो देखना, एक लेना क्या लेना आप, कैंची, और एक लेना क्या, चाकू। अब जो चलाने में माहिर हो उससे क्या काटना, कुर्ते को। किसको काटना, कुर्ता को। तो क्या लेना, कैंची लेना या चाकू लेना, जिसमें आप माहिर हो उसको चलाकर कुर्ते को क्या काटना है, काटना है। काट कर क्या बनाओगे, कालीन। और कालीन किसको दोगे, मुगल बेगम को। मुगल को दोगे, बेगम को दोगे। और ये बेगम क्या करेगी, उसको बहादुर, ठीक है, बहादुर उनका जो सैनिक रहता है उसको देगी। और वो क्या करेगा, सुराख कि कहीं उस कालीन में सुराख तो नहीं है, ये तलाश करेगा, सुराख की तलाश करता है। और किससे करता है, किसी से भी करे, इतना याद रख लेना, ठीक है, इतना याद आ रहा है अभी। तो कैंची और चाकू से कुर्ते को काटकर कालीन बनाओगे, किसको दोगे, मुगल बेगम को, जो किसको देगी, बहादुर को, जो कि सुराख और तलाश करता है, सुराख की तलाश करता है। और कुछ है तो बता देता हूँ, अदरवाइज इतना ही आप लोग लिख लो, ठीक है। बहादुर दरोगा है वो, तो बहादुर दरोगा कर लो। तलाश करते करते इसको क्या हो जाता है, चेचक हो जाता है, ठीक, इतना याद रखना। ये तुर्की का था। अरबी का मैं बता चुका हूं, जितने अमीर, औकात, औलाद, औरत, और उसका, उसके द्वारा क्या रखा जाएगा, उसकी किस्मत होती है, किस्मत के द्वारा क्या रखता है, वकील रखता है, वकील रख के क्या करता है, वकालत करता है, और वकालत करता है उसको क्या दिखते हैं, तारीख पे तारीख मिलते हैं। तो तारीख शब्द भी याद रख लेना, तारीख पे तारीख। अब लिखे होगे तो अच्छी बात है, नहीं तो फिर रिवाइंड करना पूरा दो घंटा पहले और देखना और लिखना। तारीख पे तारीख मिलते हैं उनको, तो ये आते हैं अरबी में। फारसी बता दिया था जितने भी फंसने वाले थे। अंग्रेजी जितने भी बोलचाल की भाषा में आप अंग्रेजी के टर्म्स यूज करते हो वो सब आएंगे। चातुर्यता का शुद्ध रूप है, चातुर्यता का, चातुरता, चतुरता, चातुर्य, इनमें से कोई नहीं, एक ऑप्शन छूटा है छोड़ दो, सही आंसर यहाँ पर दिख रहा है उसको देखो। तो ये चतुरता या चातुर्य होता है। आप चातुर्यता नहीं बोलते किसी को, आप या तो किसी को बोलोगे कि ये क्या है, चतुर है, चतुर है तो इसके अंदर क्या है, चतुरता है, या फिर ये चातुर्य है इसके अंदर, ठीक है। और चतुरता कैसा होगा अगर संज्ञा में बोलो तो भाववाचक। मोक्ष की इच्छा रखने वाले के लिए एक शब्द, मोक्ष की इच्छा रखने वाले, इच्छा रखने वाला मतलब क्या हो जाएगा, इच्छुक। अब मैंने इच्छुक और इच्छा पर आपको ध्यान रखना है, केवल यहां पर इच्छा शब्द बोल रहा, मोक्ष की इच्छा, तो वो आता मुमुक्षा, सही लिखा है, दोनों में छोटा हुआ आता है। मोक्ष की इच्छा मुमुक्षा, लेकिन इच्छा रखने वाला मतलब वो क्या है, इच्छुक है, तो मोक्ष का इच्छुक में उ की मात्रा, तो जो इच्छा अ की मात्रा आता है उसमें अ का वाला आता है आंसर, जिसमें उ वाला आता है, इच्छुक में उ आ रहा है तो उ वाला आता है, मुमुक्षु। हमको पूछा था इच्छा रखने वाला, तो राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन बी।
तो मोक्ष की इच्छा रखना, मुमुक्षा रखने वाला मुमुक्षु, मोक्षग्राही जो प्राप्त करता है मोक्षित, ये पता नहीं। एक और होता है मुमूर्षा और मुमूर्षु, ठीक है, एक मुमूर्षु होता है और एक मुमूर्षा होता है, वो मृत्यु का इच्छा रखने वाला और मृत्यु का की इच्छा, तो आ लगा है तो इच्छा और ऊ लग गया तो इच्छुक या इच्छा रखने वाला। आज का लास्ट क्वेश्चन करते हैं इस मैराथन का। इससे पहले मैं बोलूंगा कि आप कमेंट को कमेंट कर करके बताना कि आगे आपको और कौन-कौन से सब्जेक्ट के आपको मैराथन क्लासेस चाहिए ताकि हम उस पर लाएं। इंग्लिश का आप लोगों ने डिमांड किया था, आपको तीन चार दिनों के अंतर्गत इंग्लिश के भी मिल जाएंगे मैराथन क्लासेस, उसमें सारे इंग्लिश के चीज़ों को हम कवर करेंगे, ठीक है। साथ में आने वाले दिनों में योगेंद्र सर के द्वारा बाल मनोविज्ञान, योगा, स्पोर्ट्स, कंप्यूटर, इन सभी की चीज़ें भी आती जाएंगी। इसके लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके रख लो, बेल आइकन को भी दबा लो ताकि आपको नोटिफिकेशन लगातार मिलता रहे और आप दूसरों से पहले अपडेट होते रहें, ठीक है। Telegram channel भी हम लोग का ज्वाइन कर लेना, वहाँ पर जो भी चीज़ें होती हैं उनके पीडीएफ प्रोवाइड किए जाते हैं, ठीक है। तो Telegram channel भी Yogendra Sahu Online Classes के नाम से उसको कर लेना। साथ में जितने भी चैप्टर या सब्जेक्ट हैं उनका अच्छे से डिटेल में पढ़ना चाहते हो तो हमारे कोर्स को परचेस कर सकते हो। वहाँ से आपको बहुत ही मिनिमम फीस पर रखा गया हॉस्टल वॉर्डन का कोर्स, उसको परचेस करो, अच्छे से पढ़ो, तैयारी आपकी जारी। साठ दिन से ज़्यादा ही समय अभी भी सिक्सटी सेवन डेज से कम नहीं होते, आसानी से आप पहले से पढ़ने वाले लोगों को भी बीट कर सकते हो। और जो पहले से पढ़ रहे हैं उनके लिए यही मोटिवेशन होना चाहिए कि अभी भी कोई पढ़कर हमसे आगे ना हो जाए, इसलिए हम लगातार अपने आप को और क्या फिनिश करते रहे। फिनिश मतलब अपने जो भी पढ़ने की चीज़ें हैं उसको। लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, एक तो करेला दूजा नीम चढ़ा। अब ये कैसे याद हो जाएगा आपको देखना, अगर एक ही डेट में आपको जो प्रयोगशाला परिचारक का भी फॉर्म भरा हो और हॉस्टल वॉर्डन का, एक ही डेट में अगर दोनों एग्जाम दे दिया जाए, इवनिंग शिफ्ट और मॉर्निंग शिफ्ट करके, तो ये क्या यही चीज होगा, एक तो करेला दूजा नीम चढ़ा, क्योंकि आपको अलग से साइंस भी पढ़ना पड़ेगा साठ नंबर का, अलग कंप्यूटर पढ़ना पड़ेगा, वो दोनों एक दूसरे से अपोजिट हैं उनके सब्जेक्ट, और दोनों के लिए आप एलिजिबल थे, दोनों आपने फॉर्म भरा तो आपके साथ यही घटना होगी। ऑप्शन देखो, असंभव कार्य, एक गुण दो दुर्गुण, दोहरा सद्गुण दोहरा दुर्गुण। आपके साथ क्या हो जाएगी, दोहरा दुर्गुण। किसके द्वारा, व्यापम के द्वारा, कि आप सुबह अलग एग्जाम दिलाओ, शाम में अलग एग्जाम दिलाओ। तो एक तो करेला, करेला भी क्या है कड़वा, नीम भी क्या है कड़वा, तो दोनों क्या हो गए कड़वे गुण वाले, शरीर के लिए लाभदायक होते हैं, लेकिन है कैसे दुर्गुण। तो किसी व्यक्ति को आप बोलोगे कि करेले की तरह बात करता है, मतलब उसकी बातें आपको क्या लग रही कड़वी, तब बोलोगे, इसलिए क्या उसको अंदर आप क्या देख रहे हो, दुर्गुण देख रहे हो। तो ये क्या होगा, एक तो करेला दूसरा नीम चढ़ा, दोहरा दुर्गुण। सद्गुण मत मार देना, खाने पीने से डायबिटीज कम होते हैं सर, सद्गुण मार के आएंगे। ये डायबिटीज का जो अंक आप सोच रहे हो ना, एग्जाम में माइनस होगा वो, ठीक है। तो ये दुर्गुण लेना, क्लियर। तो ये थे आपके मैराथन क्लासेस। I hope सारे टॉपिक मैंने कवर कराए हैं। और मैं फिर से बोल देता हूँ कि तीन क्वेश्चन आपको यहाँ से देखने के लिए मिल जाएगा, दो का मैं गारंटी नहीं लेता, पांचों आ जाए तो आप लोग के लिए अच्छी बात है।
और तीन नहीं आया तो कॉलर मत पकड़ लेना, कमेंट से गाली मत दे देना कि सर तीन बोले थे आया नहीं, संभावनाएं हैं। तो बाकी जो इसकी Playlist है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, हिंदी के सारे Playlist आप डे बाय डे देखते चलोगे तो भी आपका काम बन जाएगा। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम पे, जब भी हम लोग आएंगे तो सभी विषय का एक साथ मैराथन क्लास लेकर आएंगे, उसमें आपको सारे सब्जेक्ट को कवर कराते चलेंगे। फिलहाल हिंदी में इतना ही, आप सभी का धन्यवाद।